Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और history की अपनी इस सीरीज में वर्ल्ड history का आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का पार्ट थ्री, यानी कि आज हम समझेंगे the outbreak of the war, यानी कि युद्ध के दौरान की घटनाएँ आज हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. Study IQ के चैनल पर जाइए, आपको वहां पर मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, तो study iq की प्लेलिस्ट आपको वहां पर भी मिल जाएगी मेरे सेशंस की। उन सेशंस को एक्सेस कीजिए। और अगर आप वर्ल्ड वॉर के थर्ड पार्ट पर सीधा आज पहुंचे हैं, अगर यही आप पार्ट पहले देख रहे हैं, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले के दो पार्ट आप देखें और उससे पहले के सेशंस के साथ अगर आप देखते आएंगे तभी आप थॉरली कनेक्ट कर सकेंगे मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी से, क्योंकि अगर आप रेगुलरली वॉच कर रहे हैं मेरे सेशंस को तो आप भली भांति समझते हैं कि किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन हमारा मेन एम्फेसिस रहता है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर। So make sure you watch all those previous sessions. The link for previous sessions is also available under this video. इस वीडियो के नीचे जो पिन्ड कमेंट है वहां पर भी प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा। सो खैर शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले आज हम समझेंगे यूरोप ऑफ 1914, है ना। ये मैप हम ऑलरेडी दो तीन बार एस्टेब्लिश कर चुके हैं, इस मैप को हम समझते हैं क्या है। ये मैप है आपका ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटॉन का, यानी कि विश्व युद्ध से पहले जो शक्तियां आपस में बट गई यूरोप की, राइट, जो सेंट्रल पावर्स हैं जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली, ये इन तीनों ने एक जो है वो गुट बना लिया। और उसके अलावा एलाइज या central and, sorry not central but, uh, जो एलाइज बने कौन कौन, ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया जो है वो आपस में जुड़ गए। सो ये दो प्रमुख शक्तियां आपस में लड़ रही हैं, तो इस मैप के जरिए आप अच्छे से समझ सकते हैं। तो 1914 तक युद्ध छिड़ने से पहले की गुटबंदी है ये, युद्ध छिड़ने से पहले जो अलायंसेज हैं। सो दो अलायंसेज हैं, पहला ट्रिपल अलायंस है जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली, ठीक है, और दूसरा है आपका triple entente United Kingdom, France और रशिया। और रशिया साथ दे रहा है मॉन्टेनिग्रो, सर्बिया का। उसके अलावा Portugal, Spain, Romania, Bulgaria, Greece, Albania, Turkey, ये अभी न्यूट्रल है, अभी युद्ध में उतरे नहीं। और सेंट्रल यूरोप में नेदरलैंड्स, बेल्जियम, लग्जमबर्ग, स्विट्जरलैंड, ये अभी युद्ध में नहीं उतरे हैं। धीरे धीरे देखेंगे कि कौन इनमें से युद्ध में उतरेगा और कौन नहीं उतरेगा, ठीक है। आज हमें यही समझना है थ्रू आउट। लेकिन युद्ध से पहले की घटनाएं एक बार फिर से रिफ्रेश करता हूं, बैकग्राउंड क्रिएट करते हैं। सो युद्ध से पहले मैंने आपको बताया था कि एटीन सेवेंटीज, एटीज के बाद से ही यूरोप में गुटबंदी शुरू हो गई थी।
पहले ऑटो वॉन बिस्मार्क ने जो सेंट्रल यूरोपियन शक्तियाँ हैं उनको एक साथ लाने की कोशिश करी और रशिया को भी साथ में जोड़ने की कोशिश करी, लेकिन विल्हेम सेकंड जब शक्ति में आया उसने बिस्मार्क को रिजाइन करने पर मजबूर किया। उसके बाद रशिया जो है वो 1894 के बाद फ्रांस के साथ उसने अलायंस बना लिया और ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया ट्रिपल एंटांट के रूप में एस्टेब्लिश हो गए, राइट। सो यहाँ पर यूरोप में जब यूरोप ने ट्वेंटी सेंचुरी में एंटर किया तो क्लियर दो बड़े ग्रुप्स अवेलेबल थे, दिख रहे थे, राइट, क्लियर दिख रहे थे। और मैंने आपको मेन कारण तो बताए ही विश्व युद्ध के शुरू होने के, M A I N main कारण यानी कि मिलिटरिज्म, अलायंसेस, इंपीरियलिज्म और नेशनलिज्म। सो उसमें मैंने आपको मिलिटरिज्म में समझाया था कि किस तरह सभी राष्ट्रों के मिलिट्री जर्नल्स इस होड़ में लग गए थे कि अगर युद्ध छिड़ता है तो उसकी क्या-क्या, मतलब क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, किसके साथ युद्ध छिड़ेगा। मान लीजिए अगर जर्मनी के जनरल्स हैं तो वो क्या-क्या, वो सारी पॉसिबिलिटीज के लिए जो है वो प्लान क्रिएट करने में लग गए। यानी कि अगर केवल रशिया से युद्ध छिड़े, केवल ब्रिटेन से युद्ध छिड़े या केवल फ्रांस से युद्ध छिड़े, ये तीन दुश्मन है, ठीक है। और अगर रशिया से छिड़ता है तो टू फ्रंट वॉर फ्रांस से भी छिड़ जाएगा, अगर फ्रांस से छिड़ता है तो ब्रिटेन से छिड़ता है तो राइट। सो हर पॉसिबिलिटी को ध्यान में रखते हुए प्लान्स क्रिएट किए गए, ना ही केवल जर्मनी द्वारा लेकिन रशिया के जनरल्स भी, इटली के, ऑस्ट्रिया, हंगरी, फ्रांस के, ब्रिटेन के सभी मेजर शक्तियों के जनरल्स ने पॉसिबल सिनेरियोज को गेस करते हुए मिलिट्री प्लान्स क्रिएट किए थे, जिसमें से आज हम एक मिलिट्री प्लान, श्लाइफन प्लान पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो पॉइंट ये है, विश्व युद्ध के छिड़ने से पहले का जो बैकग्राउंड है वो ये है कि मिलिट्री तौर पर शक्तियाँ तैयार हो रही हैं। मैंने आपको बताया कि जर्मनी जो है वो अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग करना चाहता है क्योंकि ब्रिटेन की नेवी सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, और जर्मनी चाहता है कि हम अब अगली जो है वो ग्लोबल सुपर पावर बने और ब्रिटेन और यूएस को इस रेस में पिछाड़े और पूरी दुनिया पे हमारा इकोनॉमिक सिस्टम हो। ये जर्मनी का क्या है, एम्बिशन है, राइट। और उस समय की सभी यूरोपियन शक्तियों का यही एम्बिशन है। और ये एक ना बहुत कॉमन एनालॉजी, एक बहुत कॉमन भावना यूरोपियन नेशनलिस्ट में फैली हुई थी कि युद्ध जो है वो देश के लिए बहुत अच्छा है। एक ये भावना फैली हुई थी कि युद्ध देश के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि युद्ध जो है वो इकोनॉमी को रिवाइव कर देता है, क्योंकि युद्ध के दौरान जो वॉर इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश होती हैं वो मास प्रोडक्शन करती हैं, तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में बूम आता है युद्ध के दौरान, राइट। तो जो यूरोपियन शक्तियाँ हैं वो ये मानती थी उस समय, और काफी सारे, मतलब नॉट पूरा का पूरा यूरोपियन मतलब पॉपुलेशन यही मानता था, लेकिन यूरोपियन पॉपुलेशन में जो प्रभावशाली इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनमें से एक ऐसा सेक्शन था जो कि ये मानता था कि अगर युद्ध छिड़ता है तो जो वॉर इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश होंगी उससे इकोनॉमी को बूम मिलेगा, ठीक है। इसीलिए मिलिट्रीज आपस को आपस में एक दूसरे मतलब मिलिट्रीज जो है वो इसीलिए प्लान्स जो है वो क्रिएट कर रही थी, क्योंकि अगर युद्ध छिड़ता है तो वो मिलिट्रीज ही उन इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करेंगी, राइट। तो ये एक देखिए यहाँ पर एक राष्ट्र के अंदर भी कौन-कौन सी शक्तियाँ काम कर रही हैं। राष्ट्र के अंदर जो मोनार्की है, मान लीजिए अगर हम ऑस्ट्रिया, हंगरी, रशिया या जर्मनी की बात करते हैं, इनकी जो मोनार्की है ठीक है, एक तो ये यानी कि इनकी रॉयल फैमिली आ गई, दूसरी इनकी जो भी पार्लियामेंट है उस पार्लियामेंट में जो भी वहां के मर्चेंट्स लोग जो है वो चुनकर पहुंचे, कुछ वो लोग हैं, यानी कि इनके पॉलिटिशियंस हो गए। So monarchy, politicians, politicians were backed by capitalist और politicians were backed by merchants, and sometimes या in most of the cases politicians were the merchants, right. और तीसरा एक और बहुत पावरफुल जो है वो ग्रुप हमें नजर आया, वो है मिलिट्री जनरल्स का। अब वो मिलिट्री जनरल्स हो सकता है एरिस्टोक्रेसी से आ रहे हो, वो मिलिट्री जनरल्स हो सकता है रॉयल फैमिली से आ रहे हो, और वो मिलिट्री जनरल्स हो सकते हैं कि इस नए उभरते हुए मर्चेंट क्लास से निकल रहे हो, राइट। लेकिन पॉलिटिशियंस, मोनार्कीज, मिलिट्री जनरल्स और अन्य बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट, मर्चेंट्स, ट्रेडर्स, और फिर उसके बाद जो है वो बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स, मतलब आप देखेंगे कि नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट में और ट्वेंटी सेंचुरी की शुरुआत में यूरोप में बहुत सारी पॉलिटिकल गुटबंदियां हो चुकी थी, बहुत सारे पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज, मार्क्सिज्म, सोशलिज्म, ये सब आ चुके थे, ये सब पॉपुलर थे, ठीक है। जितने भी लेबर्स हैं, लेबर्स के सपोर्ट में बहुत सारी थ्योरीज आ चुकी थी, बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स बन गए थे, बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज बन गए थे, बहुत सारे रिफॉर्मिंग ग्रुप्स बन गए थे, ठीक है। उसके अलावा फेमिनिस्ट ग्रुप्स भी बन गए थे। और जो पुराने चले आ रहे हैं एरिस्टोक्रेटिक क्लास के सपोर्टर्स, जो, जो रॉयल क्लास के सपोर्टर्स, जो एरिस्टोक्रेटिक मर्चेंट्स हैं वो तो हैं ही। मिलिट्री क्लास जो है वो उभर कर आया क्योंकि मिलिट्री जनरल्स जो हैं वो अपने प्लान्स बना रहे थे और वो जानते थे कि युद्ध छिड़ता है तो हमारी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी, इसलिए मिलिट्री जनरल्स इस बात पर प्रेशर डाल रहे थे कि युद्ध जो है वो होना चाहिए ताकि हमारी पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस बढ़े। सो बहुत सारी फोर्सेस जो है वो यूरोप में काम कर रही थी। सो, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं केवल यहाँ पर फाउंडेशंस बनाऊंगा आपकी, आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा। माइक्रो एनालिसिस पर जाएंगे, वहां पर हम एक एक जो है वो मिलिट्री जनरल का नाम उठाकर पढ़ेंगे कि किसने क्या किया, किसकी क्या गलती है, किसने क्या बेहतर काम किया, राइट। सो वो माइक्रो एनालिसिस का काम है। वहां पर मैं आपको समझाऊंगा कि मिलिट्री जो जनरल्स हैं उनका क्या रोल रहा, उनकी कहाँ गलती रही और किस कितना हद तक उन्हें ब्लेम, उन पर ब्लेम डाला जाना चाहिए। पॉलिटिशियंस का क्या रोल रहा है, क्योंकि देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ना और बहुत सारे मतलब नॉट जस्ट आज लेकिन उस समय भी, मान लीजिए उस समय अगर कोई मेरे जैसा व्यक्ति अगर विश्व युद्ध की व्याख्या कर रहा होता तो उस पर तुरंत जो है वो लांछन लगाया जाता कि तुम मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन हो या तुम मार्क्सवादी जो है वो भावना से बोल रहे हो। सो मार्क्सवादी क्या कह रहे थे उस समय? मार्क्सवादी केवल ये कह रहे थे कि जो कैपिटलिस्ट हैं, मार्क्सवाद जो है वो कैपिटलिज्म के खिलाफ था। सो मार्क्सवादी ये कह रहे थे जो कैपिटलिस्ट हैं उनकी वजह से ये युद्ध हो रहा है और इसीलिए कैपिटलिज्म खत्म होना चाहिए और कम्युनिज्म आना चाहिए। ये मार्क्सवादी का मतलब इन नटशेल अगर मैं बताऊं कि तो ये उनका विचार था। लेकिन मैंने आपको बार बार कहा है कि केवल एक तराजू से दुनिया को हमें नहीं तोलना। अगर विश्व युद्ध जैसी बड़ी घटना हो रही है, हो रही हुई थी या तो, सो उसमें केवल एक फैक्टर नहीं था, जो कैपिटलिस्ट थे वो केवल एक फैक्टर नहीं थे, कैपिटलिस्ट के अपने इंटरेस्ट तो थे ही, लेकिन जो मोनार्क्स हैं उनको अपनी रॉयल्टी भी बचानी थी, जो मिलिट्री जनरल्स हैं उनको अपने करियर भी बनाने थे, जो पॉलिटिशियंस हैं उनको अपनी पार्टी के लिए काम भी करना था ताकि आगे कई, आगे कई मतलब सालों तक, कई दशकों तक उनकी पार्टी जो है वो सत्ता में बनी रहे। सो काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं हमें काफ-, इसलिए केवल ये मत समझा कीजिए कि अगर मैं किसी एक आइडियोलॉजी को, एक आइडियोलॉजी विशेष के बारे में अगर बोल रहा हूँ तो मैं उसी आइडियोलॉजी से सिंपैथी रखता हूँ। नहीं, मेरा काम है आपको दुनिया के अलग-अलग तारू-, तर-, तराजुओं से परिचय कराना। मेरा काम है डिफरेंट परसेप्शंस दिखाना, और आप उन सभी डिफरेंट परसेप्शंस को देखेंगे तभी कंक्लूजन्स क्रिएट कर सकेंगे। सो विश्व युद्ध में मोनार्क्स, तो मैंने बोला ये माइक्रो एनालिसिस पर जब ले जाऊंगा तब करेंगे इन सब बातों को। मोनार्क्स की क्या, क्या जिम्मेदारी बनती है विश्व युद्ध को लेकर, मिलिट्री जनरल्स की क्या बनती है, कैपिटलिस्ट की क्या बनती है, पॉलिटिशियंस की क्या बनती है, ठीक है। उसके अलावा मास मीडिया क्या कर रहा था उस समय, बहुत सारे अखबार भी तो पॉपुलर थे ना उस समय, उनका क्या रोल है, प्रोपेगेंडा किस तरह चलाया गया, क्या-क्या फिल्में बनी, ये सारी चीजें हमें माइक्रो एनालिसिस में समझनी है। बहुत सारे फैक्टर होते हैं युद्ध के पीछे। सो केवल प्रोपेगेंडा में मत उलझ जाया कीजिए कि तुम केवल उसकी बात कर रहे हो या तुम केवल उसकी बात कर रहे हो, राइट। मैं आपको परसेप्शन सिखाऊंगा, मुझे प्रोपेगेंडा मत समझिए मेरे पढ़ाने को। बहुत सारे स्टूडेंट समझते हैं कि ये प्रोपेगेंडा लेकर पढ़ा रहे हैं, नहीं, मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि प्रोपेगेंडा क्या-क्या होते हैं और हर चीज़ के प्रोपेगेंडा होते हैं, ठीक है। कम्युनिज्म, सोशलिज्म और मार्क्सिज्म के, उसके अलावा इंपीरियलिज्म के, कैपिटलिज्म के, सबके प्रोपेगेंडाज हैं। मैं सबके प्रोपेगेंडाज आपको समझाना चाहता हूँ and I want you to understand all those, ठीक है। उन सभी परसेप्शंस को समझें और फिर कंक्लूजन क्रिएट करें, तब जाके आपको रियलिटी। अब देखिए, इतिहास को समझने का जो एकमात्र सबसे सटीक तरीका वो ये है कि आप इतिहास से गुजरें, तब भी हो सकता है आपको ना समझ आए, ठीक है। लेकिन अब जो घटना एक सौ साल पहले घटी थी या उससे भी ज़्यादा पहले घटी थी, राइट, उसके बारे में केवल हम जो किताबों में छप गया है या जो डॉक्यूमेंट हो गई है, जो आर्काइव्स में दबी हैं चीज़ें, वहीं से ही परसेप्शंस जोड़ जोड़ के हम अपने जो हैं वो दे सकते हैं क्या कमेंट्स इस पूरे इवेंट पर, ठीक है। सो आई होप आपके पास बैकग्राउंड प्रिपेयर्ड होगा, ठीक है। सो शुरू करने जा रहे हैं आज हम आउटब्रेक ऑफ द वॉर, यानी युद्ध के दौरान की घटनाएं मैं आपको समझाऊंगा। बैकग्राउंड आपके पास थॉरली क्लियर है, कौन किसके साथ युद्ध लड़ना चाह रहा है। पिछले सेशन में मैंने आपको बताया था जर्मनी ने अपनी सेनाएं जो हैं वो ऑस्ट्रिया के बॉर्डर पर और फिर Germany, sorry not Germany but Russia ने ऑस्ट्रिया के बॉर्डर पर और फिर जर्मनी के बॉर्डर पर अपनी सेनाएं जो है वो मोबिलाइज कर ली। सबसे पहले मोबिलाइजेशन करने वाला जो राष्ट्र रहा वो रशिया रहा।
इसलिए ब्लेम रशिया पर डालता है, डलता है कि तुमने एस्केलेट कर दी सिचुएशन। लेकिन आज हम समझेंगे कि शुरुआती ब्लेम क्यों जर्मनी पर डाला गया, ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी के साथ क्यों ट्रीटीज की गई, ठीक है, क्योंकि आज मैं युद्ध खत्म भी होगा और उसके अलावा ट्रीटीज जो हुई हैं वो सब भी आपको समझाऊँगा, ठीक है। सो आज नहीं, आगे आने वाले सेशंस में। अब यहाँ देखिए, this is the Europe of 1914। आप भली भांति इस यूरोप के मैप को अच्छे से समझते हैं, और ये अगला मैप है, इसको भी आप बहुत अच्छे से समझते हैं। अगर आप मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं तो आप बेहतरीन तरीके से समझते हैं कि ये जो काली दुनिया और ये जो लाल दुनिया है, इसके बीच का युद्ध है, ठीक है। ये जो काली दुनिया दुनिया है ये है एंटॉन्ट एलाइज, यानी कि रशिया, फ्रांस और ब्रिटेन के साथ जो भी शक्तियाँ जुड़ी हैं। सो देखिए, विश्व युद्ध को विश्व युद्ध इसलिए कहा जाता है और यूरोप का युद्ध इसलिए नहीं कहा जाता क्योंकि भले ही जो फिजिकल लड़ाइयाँ हैं वो युद्ध जो है वो मोस्टली यूरोप में हुआ हो, लेकिन उसका इकोनॉमिकल पॉलिटिकल इंपैक्ट जो है वो थ्रू आउट वर्ल्ड दिखा, राइट। इसीलिए, और जैसे भारत हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, कनाडा ब्रिटेन की, और अफ्रीका में काफी सारे जो है वो देश ब्रिटेन की कॉलोनीज थे। उसके अलावा फ्रांस की कॉलोनीज थी, रशिया पूरा का पूरा मेनलैंड रशिया जो है वो एक्वायर करा है रशियन एम्पायर ने। तो दुनिया का काफी बड़ा हिस्सा डायरेक्टली भी युद्ध में जुड़ा हुआ था और इनडायरेक्टली भी अपने कॉलोनीज के जरिए, और इकोनॉमिक इंपैक्ट तो ग्लोबल था ही, इसलिए हमने वर्ल्ड वॉर कहा है। तो वर्ल्ड वॉर की डेफिनेशन मैंने ऑलरेडी आपको एस्टेब्लिश कर दी है, और ये मैप आप भली भांति समझते हैं, तो अगर आप मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं तो आप इस मैप को थॉरली फॉलो करेंगे, ठीक है। सो आइए अब शुरू करते हैं हमारे स्टेटमेंट से। देखिए, सबसे पहले देखते हैं हम श्लाइफेन प्लान क्या है, ठीक है। मैंने बोला ना कि जो मिलिट्री जनरल्स हैं वो युद्ध छिड़ने के कई साल पहले से ही प्लान्स बनाकर बैठे हुए थे। उनमें से एक प्लान था श्लाइफेन प्लान, जो कि लगभग 1905 के आसपास तक ये एक मिलिट्री जनरल हैं जर्मनी के, उन्होंने श्लाइफेन प्लान क्रिएट कर लिया था, राइट। और श्लाइफेन प्लान क्या था? श्लाइफेन प्लान था कि अगर जर्मनी युद्ध में पार्टिस, यानी कि अगर युद्ध छिड़ता है जर्मनी के खिलाफ, और अगर जर्मनी फ्रांस से युद्ध छेड़ता है तो रशिया भी युद्ध में उतर आएगा। दैट मीन्स जर्मनी को टू फ्रंट वॉर जो है वो लड़ना ही पड़ेगा। किसके खिलाफ? फ्रांस और सॉरी फ्रांस और Russia, right. So Schlieffen plan basically क्या बोलता है कि हम जल्दी से फ्रांस में जाएँगे, फ्रांस को हम हराएँगे, और बाय द टाइम रशिया अपने आप को मोबिलाइज कर सकेगा, हम वापस जो है वो ईस्टर्न फ्रंट में पहुँच जाएँगे और रशिया पर अटैक कर देंगे। सिंपल एज दैट. ये है बेसिक श्लाइफेन प्लान। क्यों? क्योंकि रशिया अभी तक उस तरह इंडस्ट्रियलाइज नहीं हुआ है जिस तरह जर्मनी इंडस्ट्रियलाइज है। और इंडस्ट्रियलाइज होने का मतलब है कि रेलवे ट्रैक बहुत बेहतरीन तरीके से जर्मनी में एस्टेब्लिश्ड है और रशिया में नहीं है। दैट मीन्स रशिया भले ही कितना बड़ा हो, लेकिन जो वेस्टर्न पार्ट है रशिया का केवल वही जो है वो इंडस्ट्रियलाइज हो सका, हो सका है, और वो भी बड़े लेवल पर नहीं। दैट मीन्स अपनी इतनी बड़े, इतने बड़े भौगोलिक विस्तार से सेना को इकट्ठा करना और अपने रशिया के वेस्टर्न फ्रंट तक लेकर आना, यानी कि जर्मनी के ईस्टर्न फ्रंट तक लेकर आना, लेकर आना, रशिया को लगभग 12 से 16 हफ्ते उसमें लगेंगे और ज़्यादा समय भी लग सकता है। ये जर्मनी ने अनुमान लगाया, ठीक है। सो जर्मनी ने यह अनुमान लगाया कि अगर रशिया को 12 से 16 घंटे या उससे भी ज़्यादा, नॉट घंटे लेकिन हफ्ते या उससे भी ज़्यादा समय लग सकता है अपनी सेना को मूव मोबिलाइज करने में, कहां पर, to the eastern border of Germany या वेस्टर्न बॉर्डर ऑफ रशिया, इतनी सेना मोबिलाइज करने में कि वो अब अटैक कर सकें बड़े लेवल पर जर्मनी पे, ठीक है। इससे पहले ही, इससे पहले केवल छह हफ्ते में ही जर्मनी फ्रांस में एंटर करेगा, फ्रांस को हराएगा और फिर वापस पहुंच जाएगा रशिया से लड़ने। This was Schlieffen plan, ठीक है। सो आइए कुछ स्टेटमेंट्स के माध्यम से इसको डिटेल में पढ़ते हैं। श्लाइफन प्लान क्या था, और वैसे मैंने बताया ना श्लाइफन प्लान 1905 में ही डेवलप हो गया था, लेकिन इसको विश्व युद्ध के दौरान यूज किया गया। देखिए अब ऐसा तो है नहीं कि विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी के पास केवल एक प्लान था, जर्मनी के पास दर्जनों प्लान अवेलेबल थे कि क्या करना है युद्ध के दौरान। लेकिन मैंने बोला ना कि मिलिट्री जनरल्स भी अपनी पॉलिटिकल शक्ति जो है वो बढ़ाना चाहते थे, तो यहां पर मिलिट्री में भी जबरदस्त पॉलिटिक्स चल रही थी। सो श्लाइफन प्लान को यूज किया गया क्योंकि श्लाइफन जो है वो पॉलिटिकली एक स्ट्रांग मिलिट्री लीडर थे, इसलिए उनके प्लान को अडॉप्ट किया गया। लेकिन एक बात ध्यान ध्यान रखना है हमें कि जो श्लाइफन प्लान वर्ड यूज किया गया वो विश्व युद्ध के बाद यूज किया गया। जब इस प्लान को एग्जीक्यूट किया जा रहा था तब ये वर्ड ये नहीं यूज किया गया था, तब उसके लिए और बहुत सारे कोड्स थे, प्लान 16, प्लान 17, इस तरह के बहुत सारे कोड्स थे, ठीक है। सभी देश इस तरह के कोड्स यूज कर रहे थे। श्लाइफन प्लान वर्ड जो है वो जर्मनी बहुत बाद में यूज किया है, ठीक है। सो यहां पर हमें यह देखना पड़ेगा कि श्लाइफन प्लान जैसा प्लान क्या किसी और मिलिट्री जनरल ने भी बनाया था, या बाद में युद्ध हारने के बाद श्लाइफन को स्केप गोट किया गया, यानी बलि का बकरा बनाया गया। क्योंकि मैंने बोला ना दर्जनों प्लान अवेलेबल थे, तो जो श्लाइफन ने प्लान बनाया होगा उसी तरह का प्लान और भी कई मिलिट्री जनरल्स ने बनाया होगा। So it is not necessary कि श्लाइफन का ही प्लान फॉलो किया गया हो, क्योंकि फेल श्लाइफन का प्लान हो गया और श्लाइफन जो है वो नटोरियस था, इसलिए हो सकता है उसे स्केप गोट किया गया हो। तो खैर हम जब माइक्रो एनालिसिस पर जाएंगे तब इन छोटी छोटी चीज़ों को उठाएंगे, लेकिन आज हमें, मैंने बोला ना फंडामेंटल, तो फंडामेंटल के नाम पर हमें श्लाइफन प्लान समझना है ही, ठीक है। खैर पहला पॉइंट देखिएगा, Germany quickly put it military plan into effect. युद्ध छिड़ा, मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था कि युद्ध डिक्लेयर हुआ, ठीक है। पहले पहले ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ, रशिया ने ऑस्ट्रिया के खिलाफ, मतलब युद्ध तो नहीं डिक्लेयर किया लेकिन मोबिलाइज कर दी सेना, तो जर्मनी ने यही माना कि युद्ध डिक्लेयर हो गया। फिर जर्मनी ने रशिया के खिलाफ, फिर रशिया ने फ्रांस को, जो फ्रांस से मदद मांगी तो जर्मनी ने फ्रांस के खिलाफ, फिर जर्मनी ने फ्रांस पर अटैक किया बेल्जियम के रास्ते, और Belgium was a neutral state from the fall of Napoleon. और बेल्जियम ब्रिटेन के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेल्जियम के रास्ते ब्रिटेन अपने गुड्स को यूरोप में भेजता है, समझ रहे हैं? बेल्जियम के रास्ते ब्रिटेन अपने गुड्स को यूरोप में भेजता है, तो बेल्जियम यूरोप के लिए, सॉरी, बेल्जियम ब्रिटेन के लिए बहुत नेसेसरी है। तो बेल्जियम पर जैसे ही अटैक हुआ तो ये जो इंग्लिश चैनल के पोर्ट्स हैं जहाँ से ब्रिटेन ट्रेड कर रहा है यूरोप में, वो थ्रेटन हो गए। सो ब्रिटेन ने युद्ध घोषित कर दिया जर्मनी के खिलाफ। सो ये मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था, it was a chain reaction. जो अलायंसेस थे वो एक दूसरे के सपोर्ट में कूद गए और युद्ध जो है वो व्यापक लेवल पर चला गया। लेकिन जर्मनी ने क्या, जर्मनी ने जब श्लाइफन प्लान एग्जीक्यूट करना शुरू किया तो उन्होंने क्या सोचा था कि छह हफ्ते के अंदर अंदर हम फ्रांस को हरा देंगे और अगले छह हफ्ते के अंदर अंदर हम जर्मनी को हरा देंगे, ठीक, सॉरी नॉट जर्मनी, लेकिन रशिया को हरा देंगे। और जर्मनी, अकॉर्डिंग टू जर्मनी, उन्होंने यह प्लान किया था कि बिफोर क्रिसमस जो है वो युद्ध निपट भी जाएगा, ठीक है। वहीं पर ही ऑस्ट्रिया हंगरी ये सोच रहा था कि युद्ध सर्बिया तक ही रहेगा, ग्लो मतलब वर्ल्ड लेवल पर या पूरा यूरोप उसमें उतरेगा ही नहीं। और शुरू में सभी शक्तियाँ यही मान रही थी, लेकिन अगर आप देखेंगे ना माइक्रो एनालिसिस में मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह फ्रांस जो है वो, फ्रांस के प्राइम, अ, प्रेसिडेंट ने जो है वो विजिट किया था जार निकोलस सेकंड के पास कि क्या आपका प्लान है, और उन्होंने जब बोला था कि इसको रीजनल रखेंगे, लेकिन उसी के अगले दिन जो है वो जार निकोलस सेकंड ने अपनी सेना को मोबिलाइज कर दिया था। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें, अंदर की बातें मैं आपको माइक्रो एनालिसिस में बताऊँगा, ठीक है। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the plan was named after its designer general Alfred Graf von Schlieffen, ठीक है। So he was a military general, कहाँ के? जर्मनी के। So general Alfred Graf, Graf von Schlieffen. In the event of a true two front war, अब अकॉर्डिंग टू श्लाइफन प्लान देखिए क्या है। In the event of a two front war, Schlieffen had cut for called for attacking France and then Russia. पहले फ्रांस पे फिर रशिया पे। The general had reasoned that Russia, due to lack of railroad, would have difficulty in mobilizing its troops. Under the Schlieffen Plan, a large part of Germany army would race west to defeat France and then return to fight Russia in the east. Speed was vital to the German plan. The French troops along their border, एक सेकेंड मैं फिर से पढ़ता हूँ इस स्टेटमेंट को। Speed was vital to the German plan. The French had troops all along their border with Germany.
Thus, the Germans knew that breaking through would be slow work. There was an another route, however, France's northern border with Belgium was unprotected. ठीक है, सो ये श्लाइफन प्लान मैंने आपको बताया ही, मिलिट्री जर्नल है श्लाइफन प्लान। उसने कहा कि फ्रांस पर अटैक करेंगे एंड बाय द टाइम हम फ्रांस को बर्बाद कर देंगे तब तक जो है वो रशिया अपनी सेना जो है वो इकट्ठा नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास रेल रोड नहीं है। इतने में हम वापस आ जाएंगे और वी विल अटैक रशिया, और ये जो टू फ्रंट वॉर है ये जल्द से जल्द निपटा देंगे। इसके लिए उन्होंने रेल रोड बिछाए हुए थे, सारा मतलब रेलवे का टाइम टेबल वाइम टेबल सब सेट किया हुआ था, पूरा बेहतरीन तरीके से 1905 से प्लान करके बैठे हुए थे श्लाइफन। ठीक है, लेकिन देखिए जैसा आप प्लान करते हैं वैसा होता नहीं है। जैसे ही जर्मनी ने फ्रांस पर अटैक करना शुरू किया तो फ्रांस को पहले से पता था, क्योंकि फ्रांस जो है वो पहले फ्रांस की, मैंने बोला ना, फ्रांस के प्रेसिडेंट जो है वो जार निकोलस से मिलकर आए थे और युद्ध छिड़ने की बात जो है वो पता थी। तो फ्रांस ने पहले ही जर्मनी के साथ जो उनका अल्सास, अल्सेस लॉरेन वाला जो रीजन है वहां पर अपने सैनिक लगाए हुए थे। तो फ्रांस में जैसे ही अल्सेस लॉरेन वाले रीजन से जर्मनी ने एंटर करना शुरू किया तो जर्मनी को एक बहुत कड़ा जो है वो रेजिस्टेंस मिला। लेकिन जर्मनी का पूरा प्लान जो है वो स्पीड बेस्ड था, उनको जल्दी से फ्रांस में घुसना था, पेरिस को हराना था, पेरिस को अपने कंट्रोल में लेना था और रशिया जाना था छह हफ्तों के अंदर। ठीक है, दैट मीन्स वो अब सीधे कॉन्फ्लिक्ट में नहीं उलझ सकते थे फ्रांस से, इसलिए उन्होंने सोचा कि वी विल इन्वेड बेल्जियम। और बेल्जियम इज, जर्मनी ने यह डिड्यूस किया कि बेल्जियम छोटा देश है, बेल्जियम कमजोर होगा, कितनी बड़ी सेना होगी, हमारे पास इतनी बड़े रेलवेज हैं, बहुत बड़े बड़े, हमारे पास बहुत बड़ी बड़ी आर्टिलरीज हैं, हमारी, हमारा सम, जो है वो सामना कर ही नहीं सकते। लेकिन जैसे ही बेल्जियम में अटैक किया सो बेल्जियन फोर्सेस भी तैयार थी। बेल्जियन फोर्सेस ने अपने जो इनिशियल सामने के जो शहर हैं जो जर्मनी से लगते हैं वो खाली कर लिए, उनका फोर्टिफिकेशन कर दिया तुरंत, राइट। और बेल्जियम के पास सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि बेल्जियम के पास आर्मर्ड रेलवे था, है ना, उनके पास जो रेलवेज थे वो आर्मर्ड थे, यानी उन पे बख्तरबंद थे, तो उन रेलवेज से वो क्या कर सकते थे, सामान भी आराम से पहुंचा सकते थे और उसका यूज जो है वो एज अ, अ, मतलब बैटल में भी यूज कर सकते थे उसका। और उसके अलावा बेल्जियम ने कई काम, कई ऐसे जो है वो एक्शंस लिए जिससे जर्मनी आगे नहीं बढ़ सका। उन्होंने रेलवे लाइंस तोड़ दी, सड़कें उखाड़ दी, गड्ढे खोद दिए जगह जगह, जिससे क्या हुआ, बेसिकली जर्मनी का टाइम जो है वो डिले करना है। क्यों? क्योंकि जर्मनी अगर जल्दी से जल्दी बेल्जियम को हराकर फ्रांस में उतरता है और फ्रांस को जल्दी से जल्दी हराता है तो रशिया यानी कि श्लाइफन प्लान को बेसिकली कामयाब नहीं होने देना। सो दैट मीन्स बेल्जियम जितना ज्यादा हो सके जर्मनी का टाइम वेस्ट करे, in the mean time, in the mean time Britain जो है वो अपने, अपने ट्रूप्स को यूरोप में भेजना शुरू करे और ब्रिटेन जो है वो क्या करे, क्योंकि ब्रिटेन की मैंने आपको बताया ना सेना बहुत कम, लगभग एक लाख की सेना, ठीक है, सैनिक ब्रिटेन के पास बहुत कम, नेवी बहुत ज्यादा।
इसलिए ब्रिटेन को जल्द से जल्द अपने कॉलोनीज से सेना को बुलाना था, ठीक है, यानी कनाडा में उनको जल्द से जल्द सैनिक इकट्ठा करने थे, ठीक है। ब्रिटेन इटसेल्फ में वहाँ पर जो मजदूर हैं उनको मोटिवेट करना था कि सेना में उतरो। यही काम फ्रांस और ब्रिटेन ने बड़े लेवल पर किया, क्योंकि जर्मनी में कंस्क्रिप्शन था, यानी कि आपको जो है वो ये आपके लिए ऑब्लिगेटरी है कि आपको सेना में भर्ती होना ही पड़ेगा। लेकिन फ्रांस में इतना बड़े लेवल पर नहीं था कंस्क्रिप्शन और ब्रिटेन में तो था ही नहीं, ठीक है। दैट मीन्स ब्रिटेन के आर्मी जनरल्स को मोटिवेट करना पड़ा लोगों को कि आप जो है वो जुड़िए। तो वहाँ पर कई सारा प्रोपेगेंडा छपा कि अपनी मदर कंट्री को बचाना है, आपको ये करना है, वो करना है, ठीक है, योर कंट्री नीड्स यू करके काफ़ी सारे पोस्टर्स छपे, ठीक है, इस तरह के। और उसमें जो है वो मोटिवेट किया, सो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े। देखते ही देखते एक मिलियन सैनिकों की सेना जो है वो ब्रिटेन के पास इकट्ठा हो गई, लेकिन उसमें समय लगा। उस सेना को इकट्ठा करने में जो समय लग रहा था वो समय बेल्जियम को निकाल कर देना था ब्रिटेन को, क्योंकि अगर बेल्जियम को पूरी तरह से जीत ले ब्रिटेन, सॉरी जर्मनी, तो जो पोर्ट्स हैं इंपॉर्टेंट, यानी कि जो खास करके जो डंकर्क का जो पोर्ट है उस पर तुरंत जो है वो जर्मनी अपना कंट्रोल कर लेगा। और ये जो डंकर्क या उसके आसपास के जो बलोनी वाले जो पोर्ट हैं, ये सब अगर जर्मनी ने कंट्रोल कर लिए तो ब्रिटेन अपने ट्रूप्स को फ्रांस में नहीं भेज सकेगा समय में, समय से, राइट। सो ब्रिटेन को अभी सैनिक भर्ती भी कराने हैं, बेल्जियम को रोक रोक के भी रखना है ताकि जो इंडिया इंग्लिश चैनल वाले जो पोर्ट्स हैं वो सिक्योर रहे, राइट। और श्लाइफन प्लान को डिले करने के और भी काफी सारे कारण हैं, धीरे धीरे आइए देखें, डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो बेल्जियम के साथ देखिए क्या किया। अब यहां पर इस मैप के माध्यम से मैं आपको थोड़ा सा श्लाइफन प्लान समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। ये पहला मैप देखिए, इस मैप में आप क्लियरली देख सकते हैं दिस इज जर्मनी, ठीक है, दिख रहा है आपको जर्मनी है, जर्मनी के साथ में बेल्जियम नजर आ रहा है, नेदरलैंड नजर आ रहा है, लग्जमबर्ग नजर आ रहा है और ये फ्रांस है। This was the Schlieffen plan. Schlieffen plan 1905 का जो श्लाइफन प्लान है उसके अकॉर्डिंग देखिए क्या कहा इसने। श्लाइफन प्लान के अकॉर्डिंग क्या था कि जर्मनी जो है वो तुरंत बेल्जियम में एंटर करेगा, बेल्जियम को हम जल्द से जल्द हराएँगे और पेरिस पर डायरेक्ट अटैक नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि पेरिस के सामने दो नेचुरल बॉर्डर्स हैं, सोम रिवर नजर आ रही होगी आपको, ठीक है, म्यूस रिवर है, उसके अलावा आयन रिवर है और मान रिवर है, ठीक है। ये कुछ नेचुरल बॉर्डर्स प्रोवाइड कर रही हैं फ्रांस को, सॉरी पेरिस को। सो दैट मीन्स इन रिवर्स पर अगर आप उलझ गए फ्रेंच सोल्जर्स के साथ तो आप ये जो आ, मतलब इंग्लिश चैनल के साथ जो पोर्ट्स हैं आप इनको सिक्योर नहीं कर सकते। अगर आप इन रिवर्स पर फ्रंट बना लिए आपने और यहाँ पर अगर आप उलझ गए तो समय जो है वो बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए आपको घूम कर जाना है, आपको इन सब रिवर से घूम कर जाना है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा पोर्ट्स को तो सिक्योर करें ही और आप पेरिस को पीछे से अटैक करें। पेरिस को अगर आप पीछे से अटैक करेंगे तो देखिए यहाँ पर कोई ऐसी बड़ी रिवर नहीं है जो पेरिस के लिए जो है वो एक सपोर्ट प्रोवाइड करे, ठीक है, क्योंकि यहाँ की जो रिवर्स हैं या यहाँ की जो टेरेन है वो नेचुरल ब्लॉकेड नहीं देती। सो आप पेरिस पर पीछे से अटैक करेंगे, फ्रांस को जीतते चले जाएँगे और फिर जो है वो आप जर्मनी में एंटर करेंगे और फिर जर्मनी के रास्ते आप वापस जो है वो रशिया पर अटैक करने के लिए जर्मनी के ईस्टर्न बॉर्डर पर चले जाएँगे। This was the Schlieffen plan, very simple और वेरी इफेक्टिव अगर ठीक से एक्सरसाइज किया जाए। अब आपका यहाँ पर पॉइंट ये बनना चाहिए कि जर्मनी इतना कॉन्फिडेंट क्यों था, जर्मनी कैसे इतना कॉन्फिडेंट था कि हम जीत ही जाएँगे। सो जर्मनी के कॉन्फिडेंस का कारण था उनकी बड़ी ऑर्गेनाइज्ड, डिसिप्लिन्ड और वेल इक्विप्ड सेना, ठीक है। जर्मनी की सेना की संख्या भी ज्यादा थी और वेल इक्विप्ड भी थी। देखिए अभी युद्ध के दौरान मैं आपको कई सारे ऐसे हथियार बताऊँगा जो जर्मनी ने यूज किए और बहुत एडवांस थे, और जो अलाइड फोर्सेज हैं वो भौचंका भौचक्का रह गई कि इतने बेहतरीन जो है वो टेक्नोलॉजीज कब डेवलप कर ली जर्मनी ने, हमें तो पता भी नहीं चला, ठीक है। सो जर्मनी की सेनाएँ जो है वो वेल इक्विप्ड थी, प्लस जर्मनी भली भांति जानता था कि फ्रांस और रशिया के पास आर्टिलरी नहीं है, उस तरह की तोप नहीं है, उस तरह की आर्टिलरीज नहीं है जिस तरह की आर्टिलरीज जो है वो जर्मनी के पास है, ठीक है। सो दैट मीन्स अपनी आर्टिलरी और अपनी वेल ऑर्गेनाइज्ड सेना, अपने वेल मतलब कि प्लान्स जो हैं वो बहुत बेहतरीन तरीके से प्लान जो उन्होंने बनाए हैं, उनके भरोसे जर्मनी जीत जाएगा। जर्मनी वाज वेरी कॉन्फिडेंट, ठीक है, और कुछ हद तक वो सही था। लेकिन बेल्जियम ने जो टाइम वेस्ट कर दिया ना जर्मनी का, that gave Britain time to acquire और recruit as many as soldier as possible and then deploy them in France. वो तुरंत से पहले जो है वो फ्रांस में डिप्लॉय कर दिए गए। तो यहाँ पर देखिए, this was the Schlieffen plan. ये जो सबसे बाहर वाला जो आपको एरो दिख रहा है ना, this was the Schlieffen plan, ठीक है। लेकिन उसकी अडेप्टेशन जो हुई, देखिए इस नेक्स्ट मैप में मैं आपको श्लाइफन प्लान की अडेप्टेशन बताता हूं, क्या अडेप्टेशन हुई। So this was the adaptation of Schlieffen plan. ये जो सबसे बाहर वाला एरो है ये श्लाइफन प्लान था, होना था, ठीक है। अब यहां पर ना ये मैप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस मैप में बहुत सारे, बहुत सारी चीजें आपको बताई गई हैं। इस मैप में आपको यह भी दिखाया गया है कि जर्मन सेना कहां तक बढ़ सकी, फिर दिखाया गया है कि फ्रंट लाइन कहां पर डेवलप हुआ, फिर दिखाया गया है कि इंपॉर्टेंट जो है वो बैटल ग्राउंड्स या बैटल प्लेसेस जो है वो क्या-क्या रहे, ठीक है। सो इस मैप को आप बहुत खास तौर पे ध्यान रखेंगे और मैं आपको समझाऊँगा। तो यहां पर आप देखिए जर्मनी की साइड आप देख रहे हैं कि सात जो है वो ये वन टू थ्री फोर ये सात आर्मीज है जर्मनी की, ठीक है। जर्मनी ने अपनी सेना को वेस्टर्न फ्रंट पे सात भागों में बांटा हुआ था और इन सात आर्मीज ने एंटर करना था कहां पर, फ्रांस में, जिनमें से चार ने, पाँच ने एंटर किया और दो को रिजर्व रखा गया। ठीक है, देखिए, सो जो एक्चुअल प्लान था वो क्या था कि पीछे से घूम के जाएँगे और अटैक करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। क्यों? क्योंकि उतना समय नहीं बचा, क्योंकि बेल्जियम ने बहुत टाइम वेस्ट कर दिया। ठीक है, सो बेल्जियम ने जो इतना टाइम वेस्ट किया है उसकी वजह से अब जर्मनी को छोटा प्लान लेना पड़ा और जर्मनी को अपना कर्व जो है वो छोटा करना पड़ा। और जैसे ही जर्मनी ने कर्व छोटा किया, सो जर्मनी जो है वो इन नेचुरल ये जो बाउंड्रीज है इन रिवर्स की, इन रिवर्स पे जो है वो फंसता चला गया। सो ये जो आपको पर्पल डॉटेड लाइन नजर आ रही है, this was the greatest limit of German advance. यहां तक जो है वो जर्मन सैनिक आगे बढ़ सके। और फिर यहां तक जर्मन सैनिक आ गए थे, फिर उसके बाद फ्रेंच सैनिकों ने इन्हें पीछे धकेल दिया। और फिर आपको ये पूरी एक जो सॉलिड पर्पल लाइन नजर आ रही है, this was the front line. So आइए अब मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूं क्या वॉरफेयर इस्तेमाल हुआ पहली बार युद्ध के इतिहास में, वॉरफेयर के history में पहली बार ट्रेंच वॉरफेयर को इतने बड़े लेवल पर यूज किया गया था। देखिए ट्रेंचेस जो हैं वो मेडेवल पीरियड से बनाई जाती रही हैं। भारत में बहुत बड़े लेवल पर ट्रेंचेस, ट्रेंचेस का मतलब ये कि आपने खाई खोद दी एक साइड ताकि सेना जो है वो मनूवर ना कर सके, राइट। आप जो है वो बाध्य कर दें किसी सेना को किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करने के लिए। लेकिन यहां पर फ्रंट लाइंस बना लेना ट्रेंच की, और उन ट्रेंच बेसिकली क्या होता है कि आपने एक, एक जो है वो गड्ढा खोद दिया। अब एक गड्ढे में तो केवल आप कितने सैनिक उतार पाएंगे, दस बारह। लेकिन मान लीजिए कि अगर आप जो नॉर्दर्न कोस्ट है वहां से लेकर स्विट्जरलैंड के बॉर्डर्स अल्प्स तक अगर आप पूरा का पूरा ट्रेंच ही बना दें, ठीक है, दोनों साइड जर्मन्स भी बना दें और इस साइड ब्रिटेन और फ्रांस की सेनाएं भी मिलके गड्ढे खोद लें और सारी सेनाएं उन्हीं ट्रेंचेस में भटकती रहे, और उन ट्रेंचेस के बीच में जो है वो जाल, मतलब कांटेदार जालियां लगा दी जाएं और सैनिकों को एक एक करके जो है वो मरने के लिए छोड़ा जाए वहां पे। तो खैर ट्रेंच वॉरफेयर आगे मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, लेकिन यहां पर इवेंचुअली हुआ यही, ठीक है। जो श्लाइफन प्लान था वो शुरुआत में कामयाब हुआ जब तक वो जर्मनी, जब तक जर्मनी बेल्जियम में अटैक कर रहा था, लेकिन जैसे ही उन्होंने फ्रांस में अटैक किया सो पीछे से घूमकर जाना उनके लिए ऑप्शन नहीं बचा, क्योंकि उतना समय नहीं रहा। क्यों? देखिए समय की पाबंदी क्या थी जर्मनी के पास? जर्मनी के ऊपर समय की पाबंदी ये थी कि रशिया कहीं अपने आप को मोबिलाइज ना कर ले बड़े लेवल पर, और जो ईस्टर्न प्रूशिया वाला रीजन है उस पर रशिया जो है वो इन्वेड ना कर दे। वही हुआ भी, जो ईस्टर्न, ईस्टर्न प्रूशिया वाला रीजन है उस पर रशियन आर्मीज ने इन्वेड कर दिया, लोगों ने वहां पर जो है वो घर खाली करने शुरू कर दिए। That means अब जर्मन सेनाओं को अपना ध्यान जो है वो दूसरे फ्रंट पर ले जाना लगा, ले जाना पड़ा, और इधर ही जो है वो क्या खराब हो गया, श्लाइफन प्लान। वैसे श्लाइफन प्लान को खराब करने के पीछे एक जो है वो बहुत फेमस है, अभी आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। लेकिन अब बेसिक जो है वो फंडा समझे ना श्लाइफन प्लान का, घूम कर जाना था, नहीं जा सके क्योंकि टाइम कम था। टाइम कम क्यों था? क्योंकि वहाँ पर प्रूशिया पर अटैक कर दिया जर्मनी ने, दैट मीन सेना को वहाँ भेजना पड़ा। सो श्लाइफन प्लान फेल, फेल हो गया। क्यों? क्योंकि अकॉर्डिंग टू श्लाइफन प्लान दूसरे दो फ्रंट पे लड़ना ही नहीं था, ठीक है। इससे पहले रशिया मोबिलाइज करे, इससे पहले फ्रांस को जीत ही लेना था, ठीक है। सो वो नौबत ही नहीं आने देनी कि दो फ्रंट पे लड़ना पड़े, क्योंकि जर्मनी भली भांति समझता था कि अगर दो फ्रंट पे लड़ना पड़ा तो फंस जाएँगे, ठीक है। और वही जर्मनी के साथ हुआ भी, दो फ्रंट्स में जर्मनी फंस गया। तो ये मैप आप बहुत ध्यान रखिएगा, इसमें बैटल फील्ड्स देखिए जो क्रॉस लगे हुए हैं, ये इंपॉर्टेंट बैटल्स हुई हैं यहाँ पर, ठीक है। सबसे ऊपर देखिए आप बैटल ऑफ इस्र, फिर उसके बाद बैटल ऑफ इप्रेस, फिर नीचे आपको फर्स्ट बैटल ऑफ आइंस, फिर first battle of Marne, battle of Verdun, ये सारी बैटल्स आगे मैं आपसे डिस्कस करूँगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये मैप, मैं साइड हो जा रहा हूँ, इसकी आप इस मैप का आप स्क्रीनशॉट जरूर ले लें। अब आगे देखते हैं श्लाइफन प्लान के कुछ और पॉइंट्स। देखिए, now Germany demanded that its troop be allowed to pass through Belgium on their way to France. अब जर्मनी बेल्जियम में एंटर करने से पहले उसने बेल्जियम के शासक को बोला कि हमें जो है वो एंटर करने दो। बेल्जियम के शासक ने तुरंत ब्रिटेन फोन घुमाया, फोन तो नहीं लेकिन टेलीग्राम भेजा कि जर्मनी ऐसे करके बोल रहा है। ब्रिटेन ने बोला कि हमें समय दो, हमें सैनिक एक्वायर करने दो, तब तक आप रोक के रखो। और ब्रिटेन ने जो है वो पूरा आश्वासन दिया बेल्जियम को कि आपको हम कमी नहीं होने देंगे, हम आपको फूड सप्लाई प्रोवाइड कर रहे हैं, एमुनिशन प्रोवाइड कर रहे हैं, वो सारा, वो सारी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी, लेकिन हमें सैनिक एक्वायर करने दो, हमारे पास सैनिक नहीं है, ठीक है। Now Belgium a neutral country refused, refuse किसे? जर्मनी को, हम पास नहीं होने देंगे। Now Germany then invaded Belgium. This brought Great Britain into, into the conflict. The British had close ties with Belgium, one of their nearest neighbors of the continent. Outraged over the violation of Belgium neutrality, Britain declared war on Germany on August 4. ठीक है, बेल्जियम के साथ ब्रिटेन के रिलेशन क्या थे? क्योंकि बेल्जियम से एक तो फ्रांस से भी वैसे यूरोप में पोर्ट मिल जाता है, लेकिन France being the huge country, right, France इतनी बड़ी कंट्री है, उसके पास इंग्लिश चैनल में भी पोर्ट्स हैं, उसके पास अटलांटिक में भी पोर्ट है, उसके पास मेडिटेरेनियन में भी पोर्ट है, अपनी इकॉनमी भी उसकी स्ट्रांग है। तो फ्रांस जो है वो कंडीशंस रख सकता है ब्रिटेन के सामने कि अगर आपको एक्सपोर्ट करना है हमारे देश में तो ये कंडीशंस हैं। सो दैट मीन्स यूरोप में अगर टेक्नोलॉजीज को चीप, मतलब अपने ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाते हुए अगर ब्रिटेन को एक्सपोर्ट करना है तो कोई एक देश चाहिए जो साथ दे उनका। डेनमार्क वो देश नहीं बन सकता क्योंकि डेनमार्क की फिर जर्मनी से बाउंड्री बनती है, ठीक है, तो जर्मनी वहां पर खड़ा है पहले ही दरवाजे पे। सो दैट मीन्स बेल्जियम एक ऐसा देश बन जाता है जिसके साथ अच्छे रिलेशन बनाना बहुत जरूरी हो जाता है किसके लिए? ब्रिटेन के लिए। नेदरलैंड्स भी एक ऐसा देश है, आप कहेंगे नेदरलैंड्स भी तो है, नेदरलैंड्स के साथ भी उसी तरह के रिलेशंस थे जैसे बेल्जियम के साथ रिलेशंस थे किसके? ब्रिटेन के, ठीक है। सो अगर जर्मनी बेल्जियम को युद्ध में उलझाता है तो बेसिकली ब्रिटेन के लिए जो इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं यूरोप में, जहां पर ब्रिटेन अपने सारे एक्सपोर्ट को डंप कर रहा है बहुत सस्ते दामों पर, वो छिन जाता है यूरोप से।
क्योंकि अगर बेल्जियम चला गया, अगर बेल्जियम चला गया तो नेदरलैंड्स को जाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। सो बेल्जियम नेदरलैंड्स अगर चले गए और अगर फ्रांस का काफ़ी बड़ा कोस्टल लाइन वाला रीजन जो है वो जर्मनी अपने कंट्रोल में ले लिया, तो ब्रिटेन को अगर अब यूरोप में ट्रेड करना है तो स्पेन पुर्तगाल के रास्ते करना पड़ेगा, या तो जर्मनी को ही देना पड़ेगा, या तो स्वीडन फिनलैंड को करना पड़ेगा। यानी कि इंग्लिश चैनल को पार करके ना डायरेक्टली नहीं कर पाएंगे वो, जो उनको सबसे सस्ता पड़ता था। तो अपना एक्सपोर्ट सबसे सस्ता पड़े उन्हें, इसलिए बेल्जियम बहुत नेसेसरी था ब्रिटेन के लिए। इसलिए जब बेल्जियम पर अटैक किया जर्मनी ने, तो ब्रिटेन के लिए ज़रूरी हो गया कि युद्ध छेड़े वो जर्मनी के खिलाफ। तो ये कुछ इकोनॉमिक मोटिव्स भी नजर आते हैं, उसके अलावा पॉलिटिकल भी हैं, रिलेशनशिप्स तो हैं ही। लेकिन आप ये कहेंगे, यहां पर अगर आप ध्यान से देखें ना, तो जॉर्ज फिफ्थ, उसके अलावा विल्हेम सेकंड और जार निकोलस सेकंड, ये तीनों के तीनों कजन्स हैं, ये तीनों के तीनों ताऊ चाचा में आपस में, और इनकी दादी विक्टोरिया, सबकी कॉमन। और विक्टोरिया के मरने के बाद ये कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो एस्केलेट हुई हैं, क्योंकि जब तक विक्टोरिया जिंदा थी उसने युद्ध नहीं होने दिया। और खैर निकोलस सेकंड ने बाद में ये बात कोट भी करी है कि अगर ग्रैंडमा जिंदा होती हमारी तो ये युद्ध जो है वो इतने बड़े लेवल पर नहीं जाता, वो हमें रोक लेती। विक्टोरिया के जाने के बाद जो है वो एस्केलेट हुई है सिचुएशन, ठीक है। तो खैर रॉयल फैमिलीज की क्या समस्याएं थी, पॉलिटिकल क्या इश्यूज थे, वो जब मैं आपको एक स्पेसिफिक जो है वो सेशन लूंगा उसमें मैं आपको बताऊंगा कि सबके अपने अपने पॉलिटिकल जो है वो इंटरेस्ट क्या थे, माइक्रो एनालिसिस की बात है वो। लेकिन यहाँ पर केवल हमें फाउंडेशंस बनानी है पहले, ठीक है। सो आई होप आपको श्लाइफन प्लान समझ आया होगा। आगे देखते हैं। नाउ नेक्स्ट है division of Europe into two camps. Europe में दो मुख्य कैंप बन गए, तो वो तो हमने पहले से ही देखे हैं, ट्रिपल एंटांट और ट्रिपल अलायंस। लेकिन आइए देखते हैं उनको अब एक्शन में। Now by mid August 1914 the battle lines were clearly drawn. On one side were Germany and Austria Hungary. They were known as the Central Powers because of their location in the heart of Europe. Bulgaria and Ottoman Empire would later join the Central Powers in the hopes of regaining lost territories. On the other sides were Great Britain, France and Russia. Together they were known as Allied Powers or the Allies. Japan joined the Allies within weeks. Italy, which at first was neutral, joined the Allies after 9 months into the war. ठीक है, सो ये हैं अब आपके कैंप्स। देखिए, सो ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटॉन्ट थे। ट्रिपल अलायंस के अकॉर्डिंग जर्मनी, सॉरी, हाँ यस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगरी और इटली जो है वो जो सेंट्रल शक्तियां यूरोप की, उनको जुड़कर रहना था, ठीक है। लेकिन अभी मैं आपको यूरोप का मैप दिखाऊंगा। नेचुरल बॉर्डर्स जो अल्प्स है ना, जो अल्प्स हैं वो इटली को मेनलैंड यूरोप से थोड़ा अलग कर देते हैं, ठीक है। इसलिए इटली के पास जो है वो अब सोचने का समय था कि सेंट्रल पावर्स के साथ जुड़ा जाए या अलाइड के साथ।
ठीक है, क्यों? क्योंकि अगर सेंट्रल इटली ने वेट किया काफी समय तक, इटली न्यूट्रल रहा क्योंकि उसकी भूमि पर युद्ध नहीं हो रहा था, क्योंकि एल्प्स लाइन की वजह से, जो एल्प्स हैं, पर्वतमाला हैं, उनकी वजह से युद्ध का असर इटली पे नहीं था। लेकिन ऑस्ट्रिया और सर्बिया में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था और सर्बिया और ऑस्ट्रिया ने कुछ ऐसे रीजन्स अपने कंट्रोल में रखे हुए थे जहां पर इटालियन भाषा बोलने वाले लोग थे। तो जो एलाइज है उन्होंने इटली को ये लालच दिया कि देखिए अगर आप हमारा साथ देते हैं ना, तो ये ऑस्ट्रिया सर्बिया से ये सारे ऐसे रीजन्स जो कि इटालियन भाषा बोलते हैं, ये पहली बात तो हम इटली को दे देंगे, और दूसरी चीज जो अल्बेनिया है उसका प्रोटेक्टोरेट बना देंगे आपको। अल्बेनिया में जितना भी, देखिए ये जितना भी बल्कान है, इससे जो मेडिटेरेनियन में जो ट्रेड हो रहा है वो अल्बेनिया के रास्ते हो सकता है ज्यादातर, ग्रीस से भी हो सकता है, लेकिन अल्बेनिया भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट, पोर्ट है, राइट, मतलब पोर्ट टाउन्स हैं उसके पास। सो अल्बेनिया का प्रोटेक्टोरेट इटली को दे दिया जाएगा। ये र-, ये जो है वो लालच दिया गया अलाइज द्वारा इटली को। इटली कुछ समय जो है वो न्यूट्रल रहा, लेकिन जब इटली ने देखा कि ऑस्ट्रिया हंगरी सर्बिया पे प्रेशर डाल रहा है और सर्बिया जो है वो ऑस्ट्रिया हंगरी को करारा जवाब दे रहा है, क्योंकि युद्ध की शुरुआत तो वहीं से हुई है। ऑस्ट्रिया ने जब डिक्लेयर किया वॉर सर्बिया पर, और सर्बिया भी अपने तरफ से सैनिकों को लेकर खड़ा हो गया और दोनों ने एक दूसरे को जो है वो कड़ी टक्कर दी, और Serbia being a smaller country still जो है वो काफी स्ट्रांग जो है वो अपनी पोजीशन बनाकर खड़ा रहा वहां पे। ठीक है, इससे इटली को लगा कि नहीं ऑस्ट्रिया हंगरी हो सकता है कि अगर कल को ऑस्ट्रिया हंगरी जीत गया तो इटली पर समस्या बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि वो यही बोलेगा कि समय पर तुमने हमारा साथ क्यों नहीं दिया, ट्रिपल अलायंस तुमने क्यों तोड़ा। ठीक है, सो यहां पर अलाइज के साथ जुड़ने के कई सारे कारण हैं इटली के। खैर इटली 9 महीने बाद जुड़ा जब युद्ध जो है वो बहुत बड़े लेवल पर पहुंच गया था। क्यों? क्योंकि सभी ने यह सोचा था, मैंने आपको बताया ना पिछले 50 सालों में यूरोप में बड़ा युद्ध नहीं हुआ था। दैट मीन्स एक एंटायर जनरेशन बड़ी हुई थी प्रेम मतलब, मतलब प्यार मोहब्बत के गीत गाते हुए, कलाकारी करते हुए, मतलब कहने का मतलब जितनी भी समाज की वो है ना, क्या बोलते हैं, लग्जरीज है, उन सबको एंजॉय करते हुए। लेकिन ऑफ कोर्स जो पीजेंट्री है वो तो पिसी रही थी, जो मजदूर हैं, जो लेबर्स हैं वो तो पिसी रहे थे, लेकिन जो मिडिल क्लास इंटेलिजेंशिया डेवलप हुआ इन बड़ी यूरोपियन इंडस्ट्रियलाइज्ड सिटीज में, उन्होंने युद्ध नहीं देखा था, उनको नहीं पता था कि युद्ध के दौरान टॉर्चर किया जाता है, युद्ध के दौरान जो है वो खाल उतार ली जाती है दुश्मनों की, यानी कि एट्रोसिटीज की जाती है बहुत ज्यादा। उन्होंने वो एट्रोसिटीज, वो तबाही, वो भूखमरी, वो बीमारियां, वो सब नहीं देखा था। ठीक है, सो जब युद्ध के लिए भेजा जा रहा था ना सैनिकों को, तो सैनिक जो है वो बहुत खुश थे क्योंकि वो अपनी मातृभूमि के लिए लड़ने जा रहे थे। लेकिन 3 हफ्ते के दौरान जब लाशें आने लगी वापस, तब सबका जो है वो, सबका ये भ्रम टूट गया कि युद्ध जल्दी खत्म होने वाला है, क्योंकि अब धीरे-धीरे पता लग गया कि युद्ध लंबा खींचेगा। इसलिए इटली ने बहुत समय तक वेट किया। इटली ने देखा कि कितना लंबा खींचेगा युद्ध। जब इटली को लग गया पता कि सारे रिसोर्सेज टोटल वॉर हो गया है और, और मतलब जर्मनी जो है वो हद से गुजर रहा है अब धीरे-धीरे, ठीक है, तो इटली को साइड जो है वो अलाइज की लेनी पड़ी। ठीक है, उसके अलावा बुल्गारिया और जो ऑटोमन है, उसको क्लियर जो है वो जर्मनी ने बोल रखा था कि देखिए हम जीतेंगे ना तो जर्मनी से सीधा ट्रेन रूट बनेगा बगदाद के लिए, पर्शियन गल्फ और रेड सी, और ये इंडियन ओशियन और ये साउथ ईस्ट एशिया से जितना भी ट्रेड है ना, हम इस ज़मीनी मार्ग से यूरोप में पहुंचाएँगे, और ये जो ब्रिटेन ने मोनोपोलाइज कर रखा है साउथ ईस्ट एशिया के ट्रेड को, हम वो मोनोपोली तोड़ेंगे और अपना सिस्टम बनाएँगे। और Ottoman Empire was not a very fond of Britain, right. Ottoman Empire यानी तुर्की जो है वो ब्रिटेन के इतने खास जो है वो शौकीन नहीं थे, जर्मनी से उनका पुराना अच्छा रिलेशन था ही। <coughs> सो जर्मनी का साथ जो है वो ऑटोमन एम्पायर ने दिया। उसके अलावा बुल्गारिया को बहुत लालच दिया गया कि तुम्हें कोस्ट लाइन दे देंगे, तुम्हें ये दे देंगे, तुम्हें वो दे देंगे, लेकिन Bulgaria also joined Ottoman Empire, क्योंकि बुल्गारिया को पता था कि जो रेलवे लाइन अगर बिछेगी तो वो बुल्गारिया से गुजरेगी, और अगर वो रेलवे लाइन बुल्गारिया से गुजरती है तो हमें बहुत फायदा होने वाला है उससे। तो Bulgaria sided with the Central Powers, ठीक है। सो इस तरह कैंप्स जो हैं वो यूरोप में बट गए। <coughs> Excuse me. Now early on Germany's Schlieffen plan worked brilliantly, ठीक है। जब तक बेल्जियम में था ना जर्मनी, श्लाइफन प्लान बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर रहा था। By the end of August the Germans had overrun Belgium and swept into France. German जो है वो बेल्जियम से निकलकर फ्रांस तक पहुँच गए थे, ठीक है। अब ये नेक्स्ट मैप देखिए, इस मैप में आपको जो है वो सेंट्रल पावर्स और जो, अ, एंटॉन्ट है यानी जो एलाइड्स हैं वो नजर आएँगे, ठीक है। सो जो सेंट्रल पावर्स हैं देखिए, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, बुल्गारिया और ऑटोमन एम्पायर। तो जर्मनिया, Germany, Austria, Hungary, Bulgaria, Ottoman Empire से यानी टर्की से एक जो है वो रेलवे लाइन जाने वाली थी पर्शियन गल्फ तक, जो कि भारत और साउथ ईस्ट एशिया से आने वाले ट्रेड को डायरेक्टली कनेक्ट करने वाली थी यूरोप से। और जो ब्रिटेन या फ्रांस जैसी शक्तियों ने जो मोनोपोलाइज कर रखा था इस ट्रेड को, वो मोनोपोली टूटने जा रही थी, ठीक है। ये प्लान था जर्मनी का। देख रहे हैं आपको क्लियरली जो है वो शक्तियाँ जुड़ी हुई नजर आ रही हैं। और जर्मनी के इस प्लान को कामयाब होने से रोकना था, ठीक है। सो ये नया ऑर्डर था, जो नया ऑर्डर बनने जा रहा था, इकोनॉमिक नया ऑर्डर, और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पुराना ऑर्डर है ब्रिटेन फ्रांस का, उन्हें ये ऑर्डर बचाना था। और रशिया को इसलिए अपने साथ जोड़ा गया क्योंकि सर्बिया का इशू है। खैर पॉलिटिकल कारणों पे आगे बात करेंगे, लेकिन रशिया को इसलिए जोड़ा गया क्योंकि रशिया को जो है वो रशिया को इंडस्ट्रियलाइज होना था, और रशिया को इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रोवाइड कौन कर सकता था? ब्रिटेन। जर्मनी से बेटर ब्रिटेन प्रोवाइड कर सकता था, क्योंकि ब्रिटेन के पास ऑब्वियसली रिसोर्सेज, जर्मनी को, अ, रशिया को लगा कि ब्रिटेन के पास रिसोर्सेज ज्यादा हैं। और जर्मनी जो कि रिश्तेदार होने के बावजूद पड़ोसी भी है और इतने सालों से टेक्नोलॉजी साझा नहीं कर रहा है रशिया के साथ, सो रशिया को एक अलग जो है वो साथी ढूंढना था, तो रशिया चोज ब्रिटेन। सो यहाँ पर आपको जो एलाइज हैं फ्रांस, इटली, फ्रांस, इटली, इंग्लैंड और उस साइड रशिया आपको एलाइज नजर आ रहे हैं, रशिया और नीचे रोमेनिया तक, रशिया में पोलैंड भी जोड़ लीजिए और इधर कॉकस वाला रीजन भी पूरा, ठीक है। अगर आप ब्लैक सी के उस साइड जाएँगे तो जो कॉकस वाला रीजन है वो भी आपका जो है वो रशिया के कंट्रोल में था। नॉट, नॉट जस्ट कॉकस, लेकिन कॉकस से लेकर नीचे नॉर्दर्न पर्शिया तक, मैंने बोला ना 1907 की ट्रीटी, पर्शिया का नॉर्दर्न वाला पार्ट जो है वो किसके कंट्रोल में है? रशिया के कंट्रोल में, राइट। सो कॉकस, कॉकस वाला रीजन तो है ही, यानी जॉर्जिया, प्रेजेंट डे जॉर्जिया वाला रीजन तो है ही, उसके नीचे अगर आप बढ़ते जाएँ तो पर्शिया तक जो है वो पूरा कंट्रोल किसका? रशिया का, ठीक है। और Spain, Norway, Sweden, Switzerland, Netherland जैसी कंट्रीज जो है वो क्या रही? न्यूट्रल रही, ठीक है। तो ये मैप आपके लिए समझना बहुत जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सो श्लाइफन प्लान की बात कर रहे थे हम, बेल्जियम में आ गए वो। Now by September 3 German units were on the edge of Paris, Paris से केवल 30 मील दूर, ठीक है, पेरिस से लगभग 30 मील दूर और एट मैक्स 12 मील पास तक जो है वो पेरिस के पहुँचे थे जर्मन्स। A major German victory appear days after, ठीक है, सबको लगा कि जर्मन जैसे ही फ्रेंच पहुँचेंगे कैपिटल अपने कंट्रोल में, फ्रांस जाएगा हार, ठीक है। लेकिन फ्रांस को पहले से ही पता था, उन्होंने कैपिटल जो है वो बोर्दो शिफ्ट कर दी थी। फ्रांस का एक और बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो पोर्ट सिटी, पोर्ट सिटी तो नहीं लेकिन एक और कैपिटल सिटी है, वो है आपका अटलांटिक ओशन के साइड, यानी स्पेन की तरफ है। बोर्दो जो है वो फ्रांस ने कैपिटल शिफ्ट कर दी, पेरिस से इंपॉर्टेंट ऑफिसेस को हटा लिया, लेकिन जनता तो पेरिस में थी ही, और पेरिस को कंट्रोल करना जो है वो एक काफी बड़ा ब्लो फ्रांस, फ्रांस के लिए तो था ही, ठीक है। So the French military then came into possession of intelligence that told them the exact direction the German army was about to take. French military को जर्मन आर्मी की खबर लग गई। कैसे लगी? यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी world war one के पहले जो है वो डेवलप हो गई थी, वो थी the ability of man to fly. Flight यानी कि ऐसे एयरक्राफ्ट्स डेवलप हो गए थे जो कि उड़ सकते थे, यानी एरोप्लेन डेवलप हो गए थे। उसके अलावा जो जेपलिन होते हैं, ठीक है, जो बड़े-बड़े हाइड्रोजन से भरे हुए बलून्स होते हैं, या उसके अलावा हॉट एयर बलून्स होते हैं, इन सारे डिवाइसेस, इन सारे मशीन्स के माध्यम से एयर एरियल रन का, र, र, क्या बोलते हैं उसको, रिकॉनेसांस किया जा सकता है, ठीक है। रिकॉनेसांस का मतलब होता है कि आप जो है वो नजर रख सकते हैं। सो जो ब्रिटेन के हवाई जहाज हैं वो एक बार जहाँ पर जर्मनी सेना थी उसके ऊपर से गुजर गए और उन्होंने देख लिया जर्मनी की सेना कहाँ मूव कर रही है, और उन्होंने फ्रांस में जाकर फ्रेंच सेना को बता दिया कि ये पोजीशन है जर्मनी की सेना की, और फ्रेंच की सेना जो है वो जल्दी प्रिपेयर कर लिया उन्होंने अपने आप को, और डिफेंसेस यानी कि सरप्राइज अटैक अगर जो, जो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज था किसके पास, जर्मनी के पास, वो छीन लिया गया जर्मनी से, ठीक है। So the French military then came into possession of intelligence that told them the exact direction the German army was about to take. On September 5th the Allies attacked the Germans north east of Paris in valley of Marne river. अब ये जो मान रिवर है ये नेचुरल बॉर्डर था फ्रांस के लिए, पेरिस के लिए, राइट। सो एलाइड फोर्सेस ने डिफेंस करने के बला-, बजाय ऑफेंस करना सही समझा और उन्होंने अटैक कर दिया and they took Germans by surprise. Germans were not prepared for, though they have prepared for an attack, but they were surprised by that attack, right? Because वो खुद ऑफेंसिव जो है वो डिजाइन कर रहे थे और सामने से भी ऑफेंसिव आ गया ना। After 4 days of fighting the German generals gave the orders to retreat, ठीक है। 4 दिन के युद्ध के बाद मान रिवर से जर्मन सैनिक जो हैं वो पीछे हट गए। And this was the first biggest victory for allied, allies. और ये विक्ट्री जो है वो यहाँ पर युद्ध को, मान रिवर की विक्ट्री जो है वो युद्ध को डिफाइन कर देती है, क्योंकि जैसे ही मान रिवर के, मान रिवर से जर्मन्स को पीछे हटा दिया गया, सो यहाँ पर जो है वो ट्रेंच लाइन बिठा दी गई और ये ट्रेंच लाइन फिर कभी भी पार नहीं कर सके कौन, Germans throughout the world war, ठीक है। Now after 4 days of fighting the German generals gave the orders to retreat. By September 13, the Germans had driven back nearly 60 miles. Although it was only the first major clash on the Western Front, the first Battle of Marne was perhaps the single most important event of the war. The defeat of the Germans left the Schlieffen Plan in ruins. Schlieffen Plan जो है वो नष्ट हो गया और अब ये युद्ध जो ऐसा लग रहा था जर्मनी को कि जल्द से जल्द खत्म होगा। मान रिवर की इंपॉर्टेंस क्या है कि श्लाइफन प्लान खराब हो गया था। श्लाइफन प्लान बेसिकली क्या था कि फ्रांस को जल्दी से हराना है और रशिया से लड़ने चले जाना है, लेकिन फ्रांस हारा नहीं। फ्रांस ने सैनिकों को पीछे, सैनिक, अ, जर्मन सेनाओं को पीछे भेज दिया और उधर प्रूशिया पर, ईस्ट, ईस्टर्न प्रूशिया पर अटैक करना शुरू कर दिया रशिया ने। सो दैट मीन्स रशिया जो है वो अनएक्सपेक्टेडली अपने आप को जल्दी मोबिलाइज कर लिया रशिया ने। This was again a surprise for Germany, hence it was a failure for Schlieffen Plan. Right. A quick victory in the West no longer seemed possible. In the East, Russian forces had already invaded Germany. ठीक है, सो फ्रांस को भी नहीं जीत सके और रशिया ने भी इन्वेड कर दिया। श्लाइफन प्लान हो गया आपका फेल। देखिए अब यहां पर ना ब्लेम गेम बहुत खेला गया जर्मनी में कि गलती किसकी है। अब श्लाइफन का नाम ना बहुत बाद में आया है, तो यहां पर यह सवाल बनता है कि was Schlieffen a scapegoat और नॉट, राइट। तो आप जो है वो history को या कई सारे हिस्टोरिकल टेक्स्ट को अगर थॉरली फॉलो करेंगे ना तो कहीं ना कहीं कंक्लूजन ये निकलता है that Schlieffen was a scapegoat, ठीक है, was a kind of scapegoat. लेकिन ये प्लान जो एग्जीक्यूट किया गया वो किया गया था श्लाइफन प्लान के ऊपर ही, लेकिन Schlieffen himself did not executed that, right. Schlieffen ने खुद एग्जीक्यूट नहीं किया था। मोल्ट, मोटके नाम का एक जो है वो आर्मी जनरल, मिलिट्री जनरल रहेगा जर्मनी का, हम देखेंगे मोटके जूनियर, उसने जो है वो या मोटके द यंगर कहा जाता है उसे, उसने एग्जीक्यूट किया था विद स्लाइट चेंजेस, और वो स्लाइट चेंजेस जो हैं वो समस्या बन गए जर्मनी के लिए। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट, अब देखते हैं ये मैप। अब इस मैप में आपको मैं फ्रंट्स दिखा रहा हूं, ठीक है। सो जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहां पर आपको जर्मनी नजर आ रहा है, नेदरलैंड नजर आ रहा है, बेल्जियम नजर आ रहा है, फ्रांस नजर आ रहा है, ग्रेट ब्रिटेन, इंग्लिश चैनल, ठीक है। So according to Schlieffen plan घूमकर जाना था, घूमकर जाना था और पीछे से फ्रांस पर अटैक करना था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ठीक है। दैट मीन्स अपना जो ये कर्व है, जो ये इतना बड़ा सी कर्व बनाना था, ये छोटा बनाया उन्होंने और वो फंस गए मान रिवर पर, ठीक है। तो वही यहां पर हुआ। तो ये जो मान रिवर है, सितंबर 1914 में यहां पर युद्ध छिड़ा और देखिए यहां पर बैटल ऑफ मान आपको नजर आती है। सो ये जो आपको विस्फोटक से बने हुए नजर आ रहे हैं ना, ये बैटल पॉइंट्स हैं, ठीक है। सो ऊपर आपको देखिए यिप्रिस नजर आएगा, उसके अलावा सोम नजर आएगा, कैंटिग्नी नजर आ रहा है, बेलू वुड नजर आ रहा है, शॉटो नजर आ रहा है, और नीचे आपको वहां पर वर्डन तक। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मैं इनका नाम आपको जिक्र करूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको मान को ध्यान रखना है, ठीक है। एक बार मान तक जो है वो, मान में आने के बाद अगर हार गए जर्मन्स तो उनको पीछे धकेल दिया गया, उनको पीछे धकेल दिया गया कहां तक, ये जो आपको ब्लू लाइन नजर आ रही है ना, इस ब्लू लाइन तक धकेल दिया गया। और एक बार जर्मन्स इस ब्लू लाइन के पीछे पहुंच गए और यहां पर ट्रेंचेस बन गई, तो यहां पर युद्ध जो है वो पहुंच गया स्टेलमेट में। अब स्टेलमेट एक चेस का मूव होता है, मतलब चेस में, चेस के दौरान एक ऐसी सिचुएशन होती है स्टेलमेट, जिसमें दोनों ही साइड्स अब कोई ऐसा मूव नहीं ले सकती कि राजा को मार दिया जाए, या बेसिकली द लिटरल मतलब ऑफ स्टेलमेट इज दिस कि एक ऐसी सिचुएशन जिसमें दोनों अपोजिट पार्टीज जो हैं वो अब मूव नहीं ले सकती, यानी कि जो युद्ध का डायनेमिक्स है वो थम गए, स्टेशनरी जो है वो हो गया युद्ध, स्टेलमेट में चला गया और एक नए तरीके का वॉरफेयर जो है वो यहां पर इन्वेंट हो गया, वो था आपका trench warfare. So trench warfare अब आप मैं आपको मैं आप समझाऊंगा। तो ये जो ब्लू लाइन है, ठीक है, ये जो ब्लू लाइन है देखिए, दिस इज, ये जो, ये तो ब्लू लाइन है, ये आर्मिस्टिस लाइन है, ये अंत में युद्ध के बिल्कुल आखिरी में जाकर यहां पर ये लाइन जो है वो बनी, ठीक है। लेकिन अगर आप ये साइड में बॉक्स देख रहे हैं तो सेंट्रल पावर फोर्सेस, ये जो लाल लाल जो एरोज है ये जर्मन सेनाएं मूव कर रही हैं, जो ये ब्लू एरोज हैं ये कौन मूव कर रहा है, ये ये फ्रेंच सेनाओं ने मूव किया, ठीक है। ये जो ब्राउन लाइन है जो कि मान तक पहुंची है, ये जर्मन सेनाओं का मैक्सिमम एक्सटेंट रहा, और उसके नीचे स्टेबलाइज्ड फ्रंट 1914 से 1918 तक ये ब्लू और ब्राउन के बीच में जो लाइट ब्राउनिश जो लाइन है, दिस इज योर ट्रेंच, ये ट्रेंचेस जो है वो बनी रही और 1914 से 18 तक सेनाएं इससे आगे मूव ही नहीं करी।
और यही हमें समझना है कि ये ट्रेंचेस में कैसे फंसे। ठीक है, तो ये मैप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं साइड हो जा रहा हूँ, make sure you get a nice screenshot of this map. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, now Germany was going to have a fight, Germany was going to have to fight a long war on two fronts. Realizing this, German High Command sent thousands of troops for France to aid its forces in the east. Meanwhile, the war on the Western Front settled into a stalemate. Russia ने ईस्टर्न फ्रंट पर अटैक कर दिया, ईस्टर्न प्रूशिया पे, मान के युद्ध में हार गए जर्मनी। सो जर्मन सेनाएँ जो है वो ईस्टर्न फ्रंट पे भेजनी पड़ी क्योंकि टू फ्रंट वॉर खिंच गया अब, और जो वेस्टर्न फ्रंट है यहाँ पर बन गया स्टेलमेट, यानी कि ऑलराइट। अब देखते हैं हम ट्रेंच वॉरफेयर। ठीक है, सो पहला पॉइंट देखिएगा, by early 1915 opposing armies on the western front had dug miles of parallel trenches to protect themselves from enemy fire. This set the stage for what became known as trench warfare. In this type of warfare, soldiers fought each other from trenches and the armies trade huge losses for pitifully small land gains. Life in trenches was pure misery. देखिए, जैसे ही मान के बैटल ग्राउंड से जर्मनी को पीछे धकेला गया, सो जर्मनी 60 माइल पीछे आकर फ्रांस उसके पीछे पीछे आता रहा। ठीक है, फ्रांस ने जर्मनी को आगे एडवांस नहीं करने दिया। सो जर्मनी ने क्या किया, जर्मनी ने वहाँ पर खोद कर जो है वो ट्रेंचेस बना ली। ट्रेंचेस यानी कि अपने लिए जो है वो नालियाँ बना ली, गहरी गहरी नालियाँ जिसमें सैनिक जो है वो रह सकता था अंदर, प्रॉपर तरीके से सैनिक अंदर रह रहा है, लेकिन मिट्टी के वो, वो नालियाँ मिट्टी की थी, उनमें अंडरग्राउंड जो है वो घर बनाए गए प्रॉपर। अब ये ट्रेंच वॉरफेयर में आपको समझाता हूँ क्या हुआ। ठीक है, सो स्टेलमेट आ गया, यानी दोनों सेनाएँ आगे नहीं बढ़ सकती, तो सेनाओं ने क्या किया, गड्ढे खोद लिए और उन गड्ढों में रहना शुरू कर दिया उन्होंने। ठीक है, अब दोनों साइड सेनाओं ने जो है वो बार्ब्ड वायर यानी कि तारें बिछा दी ताकि एक सेना दूसरे एडवांस ना कर सके सामने की तरफ। ठीक है, और दोनों सेनाएँ जो हैं वो ट्रेंचेस के अंदर रह रही हैं और ट्रेंचेस की तीन लाइंस बनाई गई, एक जो फ्रंट, दूसरी सपोर्ट और तीसरी रिजर्व। तीन लाइंस जो हैं वो ट्रेंचेस की बनाई गई जिसमें सैनिकों को भरा गया, ठूंसा गया सैनिकों को। उन ट्रेंचेस में अंडरग्राउंड खोदकर जो है वो कमरे बनाए गए नीचे जिसमें सैनिकों ने, सैनिक रहते थे और उसमें चूहों की भरमार हो गई। क्यों? क्योंकि अब ट्रेंच वॉरफेयर ने नए तरीके के वेपन्स का डेवलपमेंट शुरू कर दिया, जिसमें से शेल्स, शेल ग्रेनेड जो है वो एक नए तरीके का वेपन जो है वो डेवलप हुआ, जिसमें क्या होता है बेसिकली कि जो ग्रेनेड है, जो मोर्टार जो है वो एक ग्रेनेड को शूट करता है और दूसरी ट्रेंच के ऊपर जाकर वो फट जाता है, और वो जैसे ही फटेगा उसके अंदर लेड के बेरिंग्स होते हैं और वो तुरंत जो है वो छर्रे, जिनको बोर बोलते हैं, ठीक है, वो छर्रे जो हैं वो सैनिकों पे लगेंगे और वो सैनिकों के सर के ऊपर लगता था, सर फाड़ देते थे सैनिकों का और मर जाते थे वो।
ठीक है, सो यहाँ पर हमें देखने को मिले इस तरह के shell grenades. So shell grenades के खिलाफ जो है वो अब मेटल के हेलमेट्स जो है वो यूज करना शुरू किया। ठीक है, सो जर्मनी का पहले वो यूनिस्पाइक्ड जो है वो हेलमेट रहता था, उसकी जगह जर्मनी ने अब स्टील के हेलमेट्स, सिमिलरली फ्रांस ने स्टील के हेलमेट और ब्रिटेन ने स्टील के हेलमेट्स यूज करने शुरू किए। सो इस तरह के बहुत सारे ट्रेंच वॉरफेयर के रिलेटेड जो है वो बहुत सारे हथियार बने। अब मान लीजिए एक मिलिट्री जनरल जो है वो यहाँ पर ट्रेंचेस से अटैक करने को बोलता है दस हजार सैनिकों को, और सामने वाली सेना मशीन गन्स लेकर बैठी है, तो बेसिकली स्लॉटर चल रहा है। ठीक है, स्लॉटर चल रहा है सैनिकों का, हर रोज हजारों के हिसाब से दोनों साइड के सैनिक मरते गए। और मिलिट्री जर्नल्स ने एक दूसरे के ऊपर जो है वो अपने हजारों सैनिक जो हैं वो छोड़ देते थे और वो हजारों सैनिक मर जाते थे। और कितना कितना गेन होता था, कभी एक माइल, कभी एक दो माइल, कभी कुछ ही फुट, समझ रहे हैं, यानी कि बहुत छोटा छोटा जो है वो टेरिटोरियल गेन, और उसके बदले लाखों के हिसाब से लोग मर रहे थे। अब उसके अलावा देखिए शेल ग्रेनेड्स जैसे बहुत सारे बहुत सारे जो है वो प्रोजेक्टाइल वेपन डेवलप हुए, और इसमें से सबसे खतरनाक था एक गैस, पॉइजनस गैसेस छोड़ी जानी शुरू की गई। इसमें एक बहुत फेमस किस्सा है कि जर्मनी ने सबसे, वैसे तो शुरुआत फ्रांस के द्वारा की गई थी, लेकिन पॉइजनस गैसेस को मास्टरफुल तरीके से यूज़ किया जर्मनी ने, और उसके लिए मास्क जो है वो प्रॉपर मास्क जो है वो जर्मनी ने डेवलप किया। फिर उसके बाद फॉलोड बाय ब्रिटेन और फ्रांस ने भी मास्क डेवलप करे। ठीक है, तो ये वेस्टर्न फ्रंट के ट्रेंच वॉरफेयर बता रहा हूं मैं आपको। सो एक बार जर्मनी ने पॉइजनस गैस छोड़नी चाहिए फ्रांस की तरफ, लेकिन हवा उल्टी डायरेक्शन में चल गई और जर्मनी के सेना के ही लाखों लोग जो है वो घायल हो गए पॉइजनस गैसेस से। लेकिन सबसे बड़ी समस्या दुश्मन ना होकर चूहे थे, क्योंकि चूहे जो है वो कई तरह की बीमारियां फैला रहे थे युद्ध में। चूहे जो है वो उन ट्रेंचेस में आदमियों के साथ रह रहे थे और खाने की इतनी शॉर्टेज शॉर्टेज थी कि लोगों ने मांसाहार किया, यानी चूहों को मारकर खाया। ठीक है, सो ट्रेंच बेसिकली नरक था और ट्रेंच वॉरफेयर जो है वो एक नए तरीके का वॉरफेयर डेवलप हुआ यहाँ पे। ठीक है, जिसमें मिलिट्री जर्नल्स ने अपनी क्रिएटिविटी का यूज बिल्कुल नहीं किया और लाखों के हिसाब से सैनिकों को मर, मरवाया गया, स्लॉटर करवाया गया एक्चुअली। ठीक है, now a man slept in mud, washed in mud, ate mud and dreamt mud, wrote one soldier. ठीक है, एक सोल्जर ने, वैसे हमें कई सारे सोल्जर्स के खतों से जानकारी मिलती है कि ट्रेंचेस में लाइफ कैसी थी, लेकिन to sum it up, a man slept in mud, washed in mud, ate mud and dreamt mud, wrote one soldier. ठीक है, एक सैनिक ने ऐसा लिखा है। Now the trench is swarmed with rats, fresh food was non-existent, sleep was nearly impossible. The space between the opposing trenches Won the grim won the grim name of no man's land. ठीक है, दो ट्रेंचेस के बीच का जो एरिया था उसको नाम मिला नो मैंस लैंड का, जिसको आज भी दो हॉस्टाइल देशों के बीच की जो मतलब लाइन ऑफ कंट्रोल होती है उसके बीच का जो रीजन होता है उसको नो मैंस लैंड कहा जाता है। तो ये no man's land trench warfare से निकला है। ठीक है, now when the officer ordered an attack their men went over the top of their trenches into the bombed out landscape और लाखों के हिसाब से लोग मरे। ठीक है, now there they usually met murderous rounds of machine gun fire. Machine gun develop हो गई थी एक। पहले क्या हुआ करता था, जो मेडिवल टाइम या अर्ली मॉडर्न का जो वॉरफेयर था, जो गन्स थी वो सिंगल राउंड गन हुआ, हुआ करती थी। उसमें जो है वो कार्ट्रिज को फाड़ कर उसमें बारूद डालना, फिर लेड डालना, फिर वो सलाख से उसको ऐसे करके पुश करना अंदर, फिर शॉट करना। सो एक मिनट में आप ज़्यादा से ज़्यादा दो राउंड फायर कर सकते थे। लेकिन जब मैगजीन्स डलना शुरू हो गई, right, round by round by round जो है वो एक मैगजीन में आप छः राउंड फायर कर सकते थे, दस राउंड फायर कर सकते थे। लेकिन जब मशीन गन आ गई ना कि लगातार, मशीन गन बेसिकली क्या होता है कि विदाउट रिलोडिंग आप लगातार शूट करते रहें। सो और मशीन गन की गोलियाँ भी काफ़ी लंबी लंबी, ठीक है, काफ़ी बड़ी बड़ी गोलियाँ हुआ करती है और काफ़ी ज़्यादा डैमेज करती हैं। सो मशीन गन्स ने लाखों जानें ली हैं विश्व युद्ध में। Now, staying put in the trench, however, did not ensure one's safety. Artillery fire brought death right into the trenches. Military strategies, strategists were at loss. ठीक है, अब देख लीजिए जो ट्रेंचेस बन गई, अब जो मिलिट्री जर्नल है वो क्या कहेगा कि दस हजार सैनिक ये ट्रेंच कूदो और सामने वाले पर अटैक करो। सामने वाले सैनिक जो है वो तैयार बैठे अपनी मशीन गन के साथ। अगर आप ट्रेंचेस यानी उन नालियों से सर बाहर निकालेंगे और सामने दौड़ेंगे, सामने मशीन गन है, यानी ओपनली आपको मरवाया जा रहा है बेसिकली। ठीक है, सो ये, ये जो ओपनली मरवाया गया दोनों साइड से, जर्मनी की तरफ से भी और एलाइड फोर्सेस ने भी मरवाए हैं। ठीक है, लेकिन और कोई नया तरीका सूझ ही नहीं रहा था। अगर आप उस ट्रेंच में बैठे रहते हैं तो अपोजिंग फोर्सेस आपके ऊपर आर्टिलरीज जो है वो शॉट करने लग जाती हैं। ठीक है, जो एरियल रिकनेसांस है उसके माध्यम से ये देख लिया जाता है कि कितनी दूर आपकी ट्रेंचेस हैं, तो उसी हिसाब से जो है वो अपनी आर्टिलरीज को माउंट करके आपके ट्रेंचेस के ऊपर शेल ग्रेनेड से अटैक करना शुरू कर दिया जाता है, जिससे आप अगर अपनी ट्रेंचेस में बैठे हैं तो वो भी सेफ नहीं है। ठीक है, तीसरी चीज, अगर आप युद्ध से भागना चाहें, देखिए दोनों तरफ सैनिक के लिए मौत है। अगर सैनिक लड़ने जाता है, ट्रेंच पार करता है तो वो मर जाएगा मशीन गन फायर से, और सैनिक अगर ट्रेंच पार करने से मना कर देता है तो ट्रीजन के चार्ज में उसको मार दिया जाएगा। दैट मीन्स अगर आप लड़ो तो भी मृत्यु है, अगर नहीं लड़ते हैं तो आप ही के लोग आपको मार देंगे। ठीक है, सो ट्रेचरी या ट्रीजन के चार्ज में भी मृत्यु है, और अगर लड़ते हैं तो भी मृत्यु है। तो लड़कर मरना जो है वो मैक्सिमम केसेस में आप या सैनिक जो है वो पसंद करेंगे, और लड़कर ही सैनिक, सैनिकों ने अपनी जान दी है। ठीक है, now new tools of war, नए टूल्स जो हैं वो डेवलप हुए, जैसे machine guns, poisonous gases, armoured tanks, large artillery had not delivered the fast moving war they they had expected. ठीक है, अब ये सब नए टूल्स आने के बावजूद भी अब ये सवाल बनता है कि जब इतने सारे टूल्स डेवलप्ड थे तो जल्दी से जल्दी युद्ध क्यों नहीं जीत गया जर्मनी या फ्रांस या अलाइड फोर्सेस? तो उनके जवाब जो हैं वो आप इन्हीं सब पॉइंट से निकालेंगे, ठीक है। आगे वैसे डिस्कस करेंगे इस क्वेश्चन को डिटेल में। Now all this new technology was killing huge number of people more effectively. The slaughter reached a peak in 1916. In February, the Germans launched a massive attack against the French near Verdun. Each side lost more than 300 men. In July 1916, Battle of Verdun आपको ध्यान रखनी है। So Battle of Marne, Battle of Ypres, Battle of Verdun, ये बहुत इंपॉर्टेंट है किसमें, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। Now in July 1916, the British Army tried to relieve pressure on French. British forces attacked Germans northwest of Verdun in the valley of Somme River. Battle of Somme River, Battle of Verdun, Battle of Marne, Battle of Ypres, ठीक है, ये सारे आपको बैटल ध्यान रखनी है। अब आइए कुछ मैप के माध्यम से मैं इन्हीं बैटल्स को आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। So this was the map of first world war, जिसमें ये जो ब्लू वाली दिख रही है आपको पार्टी है, ये जर्मन राइक यानी German empire, Austria Hungary, Bulgaria और ऑटोमन एम्पायर। अब देखिए युद्ध कहां कहां पर छिड़े हुए हैं, ठीक है। तो रशिया से शुरू करते हैं। रशिया में सबसे पहले देखिए ईस्टर्न फ्रंट आपको नजर आ रहा है, वो ईस्टर्न फ्रंट है, वहां तक जर्मन सेनाएं पहुंच सकी, ठीक है। फिर आपको ये जो लाल मतलब जो दायरा नजर आ रहा है, दिस इज द, यहां तक जर्मन सेना, सॉरी रशियन सेनाएं पहुंच सकी जर्मनी के अंदर। और फिर आपको जो ये बीच में लाइन नजर आ रही है इन दोनों के बीच में, एंड ऑफ 1917 यानी विश्व युद्ध के खत्म होने तक, यहां तक जो है वो पीस डेवलप हुआ। मतलब जब पीस मतलब घोषित किया गया ना, या जब आर्मिस्टिस घोषित किया गया, यानी कि युद्ध विराम जब घोषित किया गया, तो यहां तक सेनाएं, जर्मन सेनाएं पहुंच गई थी। लेकिन नवंबर 1914 में ये जो आपको बीच में नजर आ रहा है, ठीक है, जस्ट प्रूशिया के बाहर आप देखेंगे, दिस वाज द ट्रेंच, ये वो ट्रेंचेस है ईस्टर्न मतलब रशिया की तरफ, ठीक है। अब देखिए रशिया कहां कहां लड़ रहा है। यहां पर हमें देखना है कि रशिया जो है वो जर्मनी से और ऑस्ट्रिया से उलझा हुआ है, ठीक है। सो ईस्ट में जर्मनी, यानी कि जर्मनी में भी प्रूशिया वाले पार्ट में आपको नजर आ रहा है, प्रूशिया से जस्ट बाहर देखिएगा ये ट्रेंचेस नवंबर 1918 ट्रेंचेस डेवलप हो गई वहां पे, नॉट 18 लेकिन 14 में ट्रेंचेस डेवलप हो गई। और साउथ में आप देखेंगे तो साउथ में जो है वो ऑस्ट्रिया के खिलाफ जो है वो लड़ता हुआ नजर आएगा आपको कौन, रशिया। उसके अलावा बुल्गारिया से भी रशिया जो है वो लड़ता हुआ नजर आएगा। ऑटोमन एम्पायर से रशिया के, रशिया जो है वो आपको कॉकस वाले रीजन में, कॉकस जो पहाड़ हैं जो प्रेजेंट डे जॉर्जिया यानी कि कैस्पियन सी और ब्लैक सी के बीच में जो रीजन दिख रहा है ना आपको, दिस वाज कॉकस। और कॉकस वाले रीजन में आपको ऑटोमन एम्पायर से लड़ता हुआ नजर आ जाएगा जर्मनी।
Not Germany sorry Russia. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए रशिया के लिए क्या समस्या है। आपको ब्लैक सी नजर आ रहा है, जो ऑटोमन एम्पायर है इसके ऊपर ये ब्लैक सी है। ठीक है, अब मैंने आपको बोला ना रशिया के पास बाल्टिक सी से आउटलेट है अटलांटिक ओशियन में ट्रेड करना, लेकिन वो जो बाल्टिक सी से जो रास्ता उन्हें मिल रहा है ना, नॉर्थ सी बाल्टिक सी से रास्ता जो उन्हें मिल रहा है अटलांटिक में, वो बहुत महँगा है, क्योंकि वहाँ पर उनको टोल देना पड़ रहा है। किस किस को? ब्रिटेन को भी टोल देना पड़ रहा है, डेनमार्क को भी, नॉर्वे स्वीडन को भी। और उनके लिए सस्ता रास्ता कौन सा पड़ता है? ये ब्लैक सी से कॉन्स्टेंटिनोपल, कॉन्स्टेंटिनोपल से होते हुए अगर वो गैलीपली पेनिनसुला के साथ जो डार्डेनल स्ट्रेट है, यहाँ से अगर वो मेडिटेरेनियन में ट्रेड करते हैं, ठीक है, एजियन सी के रास्ते, तो ये इनको रिलेटिवली बहुत सस्ता पड़ता है। सो दैट मीन्स, और कॉन्स्टेंटिनोपल ऑटोमन एम्पायर के पास है, दैट मीन्स अगर कॉन्स्टेंटिनोपल में अगर रोक लेता है ट्रेड अगर टर्की, या डार्डेनल्स और गैलीपली का जो पेनिनसुला है वो भी किसके पास है? अब ये आपको नाम बहुत अजीब लग रहे होंगे, आगे मैं आप दिखाऊँगा उसमें क्लियर हो जाएँगे। ठीक है, सो जो डार्डेनल्स और गैलीपली पेनिनसुला का जो एरिया है वो टर्की कंट्रोल में है। अगर टर्की वहाँ से रशिया की सप्लाई रोक देता है, ठीक है, सो फ्रांस और ब्रिटेन से आने वाली जितनी भी रीइंफोर्समेंट्स हैं वो रशिया को नहीं मिल सकती, बिकॉज रशिया, रशिया के पास भले ही सैन्य संख्या छह मिलियन की हो, लेकिन उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है उसको प्रॉपर आर्म्स, एमुनिशंस, रेलवेज, आर्टिलरीज, हथियार नहीं है उनके पास। ठीक है, इंडस्ट्रियली डेवलप नहीं हुआ रशिया अभी तक इतना, राइट। दैट मींस रशिया को रीइंफोर्समेंट से ये रीइंफोर्समेंट्स कहाँ से आएगा? मेडिटेरेनियन के रास्ते फ्रांस और फिर ब्रिटेन जो है वो फ्रांस को, और फिर फ्रांस मेडिटेरेनियन के रास्ते गैलीपली या डार्डनल स्ट्रेट के रास्ते कॉन्स्टेंटिनोपल से गुजरते हुए ब्लैक सी के रास्ते जो है वो रशिया पहुंचेगा यूक्रेन से गुजरते हुए। दैट मीन्स अगर ब्लैक सी वाले ट्रेड को अगर रोक ले टर्की तो रीइंफोर्समेंट रशिया की फंस जाएँगी, रशिया को रीइंफोर्समेंट नहीं मिलेगी तो जो ईस्टर्न फ्रंट है वॉर का वो कमजोर हो जाएगा। किसका? एलाइज का। सो दैट मीन्स टर्की को हराना बहुत जरूरी है, यही टर्की की स्ट्रेटेजिक पोजीशन है। टर्की रशिया के लिए रास्ता रोक रहा है, ठीक है, सो टर्की को हराना बहुत जरूरी है। इसीलिए विंस्टन चर्चिल ने एक एक्सपीडिशन भेजा और विंस्टन चर्चिल की अध्यक्षता में, वैसे खुद नहीं युद्ध में आए वो, बाद में खुद भी युद्ध उतरे, ठीक है, युद्ध में, लेकिन विंस्टन चर्चिल ने गैलीपली का प्लान जो है वो अलाइज फोर्सेस का भेजा ऑटोमन्स या तुर्क्स को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन that was a failure, Ottoman से वो नहीं जीत सके। ठीक है, सो वही आपको यहाँ पर नीचे देखिए ऑटोमन के साइड में बिल्कुल देखिए यहाँ पर गैलीपली लिखा हुआ नजर आ रहा होगा। ठीक है, सो अप्रैल 1915 टू जनवरी 1916 यहाँ पर गैलीपली का अभियान चला एलाइज का, जर्मन इसके एलाइज का सेंट्रल फोर्सेस के खिलाफ। और फिर कॉन्स्टेंटिनोपल वाला एरिया आपको नजर आ रहा है ना, देखिए गैलीपली से एजियन सी से आप एंटर करेंगे कॉन्स्टेंटिनोपल, गैलीपली यानी कि डार्डेनल स्ट्रेट में, और डार्डेनल स्ट्रेट से आप कॉन्स्टेंटिनोपल के रास्ते ब्लैक सी में एंटर करेंगे और फिर ब्लैक सी से आप एंटर करेंगे रशिया। ठीक है, सो ये पूरा का पूरा ट्रेड रूट है। उसके अलावा आप ऑस्ट्रिया और सर्बिया को लड़ते हुए देख सकते हैं, ऑस्ट्रिया और सर्बिया यहाँ पर लड़ रहे हैं आपस में। ठीक है, इधर इटली के जस्ट ऊपर देखिए ऑस्ट्रिया और इटली आपस में लड़ रहा है।
ठीक है। और वेस्टर्न फ्रंट में तो मैंने आपको दिखाई दिया, वेस्टर्न फ्रंट में जर्मनी जो है वो एलाइज से लड़ ही रहा है। सो दिस वाज द, ये सारे के सारे जो हैं वो मैप आपको नजर आ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए जर्मनी ट्रेड ना कर सके किसके साथ, जर्मनी को रीइंफोर्समेंट्स ना मिल सके अपनी कॉलोनीज या एशिया से या साउथ अमेरिका से या यूएस से, सो नेवल ब्लॉकेड जो है वो नॉर्थ सी में क्रिएट कर रखा है ब्रिटेन ने। इंग्लिश चैनल तो ब्रिटेन ने अपने कंट्रोल में कर ही रखी है, लेकिन ऊपर नेवल ब्लॉकेड भी बना रखा है। और ये जो नॉर्थ सी वाला रीजन है, बाल्टिक सी वाला रीजन है, यहाँ पर युद्ध हुआ है और उसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट बैटल हुई है, बैटल ऑफ जूटलैंड, जिसमें दोनों पक्षों को हानि हुई थी, ठीक है। अब बैटल्स का नाम लेते हैं तो आप देखिए वेस्टर्न फ्रंट में ये जो गाड़ी लाइन दिख रही है ना आपको पीछे, this is western front line, यानी कि ये जो ट्रेंच डेवलप हुआ है यहाँ पर, ठीक है। सो अब ये मैप, अब मैं साइड में हो जाता हूँ, आप इस मैप का जो है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और ध्यान से इस मैप को स्टडी कीजिएगा कहाँ कहाँ पर युद्ध हो रहा है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है जो वेस्टर्न फ्रंट लाइन है यहाँ पर जर्मनी जो है वो लड़ रहा है ब्रिटेन और फ्रांस से, इटली लड़ रहा है ऑस्ट्रिया से, ऑस्ट्रिया लड़ रहा है सर्बिया से, सर्बिया बुल्गारिया दोनों से लड़ रहा है, रशिया लड़ रहा है जर्मनी ऑस्ट्रिया बुल्गारिया से, और ऑटोमन्स लड़ रहे हैं किससे, एलाइड से, गैलीपली में। और ऑटोमन्स जो हैं वो कॉकस में रशिया से भी लड़ रहे हैं, ठीक है। ये सारे फ्रंट्स खुले हुए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको इस मैप का ध्यान से समझना, ठीक है। अब ये अगला मैप देखिए, this is the western front. अब इसी तरह का मैप आपको मैं ईस्टर्न फ्रंट का भी दिखाऊंगा, लेकिन ये वेस्टर्न फ्रंट का स्पेसिफिक मैप आप ध्यान से समझिए। इसमें देखिए, इसमें जो ये जो डॉटेड लाइन है 5 सितंबर और फिर 29 दिसंबर तक, ये जो डॉटेड लाइन है this was the maximum extent जहां तक पहुंच सके कौन, जर्मन्स, ठीक है। ये डॉटेड लाइन है जहां तक जर्मन्स जो है वो पहुंच सके, कब, जब उन्होंने एडवांस किया, ठीक है। ये जो पहली बड़े वाली जो डॉट्स है ना, बड़े वाली डॉट लाइन है जो पेरिस के पास पहुंचे, ठीक है, फिर देखिए पेरिस के पास से पहुंचे लेकिन वर्डन तक चली जाती है, लेकिन फिर उसके बाद के जो अंदर वाली जो डॉटेड लाइन है, इस डॉटेड लाइन पर क्या एस्टेब्लिश हो गई, ट्रेंचेस। ये जो आपको छोटी छोटी छोटे छोटे जो डॉटेड लाइन दिख रही है ना, ये बन गया आपका फ्रंट, यहां पर जो है वो ट्रेंचेस एस्टेब्लिश हो गई, ठीक है। अब इन ट्रेंचेस में दोनों साइड देखिए, एक साइड आपको ग्रीन जो है वो नजर आ रहे हैं जर्मन और ब्लू वाले नजर आ रहे हैं फ्रेंच, उसके अलावा बेल्जियन भी है और ब्रिटिश भी यहां पर अड़े हुए हैं, ठीक है। सो बेसिकली 1914 दिसंबर से लेकर 1917 जब तक युद्ध विराम नहीं हुआ, इसी ट्रेंचेस पर सभी सेनाएँ वेस्टर्न फ्रंट पर अड़ी रही और उससे पहले जर्मन्स केवल फ्रांस की कैपिटल पेरिस के नजदीक नजदीक तक पहुँचने में कामयाब रहे, but in the battle of Marne river सेना को, जर्मन सेना को पीछे धकेलने में कामयाब रहे फ्रेंच। क्यों? क्योंकि French came into came French जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट उनको एक इंटेलिजेंस मिल गई थी। किसकी वजह से? ब्रिटिश एयरक्राफ्ट्स की वजह से। ब्रिटिश एयरक्राफ्ट्स ने जो जर्मनी की सेना का मूवमेंट देख लिया था। ठीक है, सो ये मैप आपका जो है वो वेस्टर्न फ्रंट क्लियरली आपको एक्सप्लेन करता है। मैं साइड हो जाता हूँ, आप इस मैप का जो है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और एक एक छोटे छोटे पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। देखिएगा किस तरह बेल्जियम पूरा का पूरा, दूसरे विश्व युद्ध में बेल्जियम पूरा का पूरा जर्मनी के कंट्रोल में और फ्रांस का काफी बड़ा हिस्सा जर्मनी के कंट्रोल में आ गया। ठीक है, आइए अब ट्रेंच वॉरफेयर पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। On the first day of the battle alone, जब ट्रेंच वॉरफेयर एस्टेब्लिश हुए, more than 20,000 British soldiers were killed. By the time the Battle of Somme ended in November, each side had suffered over a million casualties. What did the warring sides gain? Near Verdun, the Germans advanced about 4 miles. Near Somme Valley, British gained about 5 miles. तो ये 4-5 माइल्स की गेन और 10 लाख से टोटल सभी के एलाइज और सेंट्रल सभी फोर्सेस के जोड़े जाए तो 10 लाख से ज्यादा सैनिक मर गए और लगभग बराबर सैनिक मरे दोनों साइड। देख रहे हैं आप, 10 लाख से ज्यादा सैनिक जो हैं वो झोंक दिए गए युद्ध में, ट्रेंचेस में, और केवल 4 से 5 माइल जो है वो भूमि गेन हो पाई। तो बेसिकली यहाँ पर जनता को मरवाया जा रहा था। अब आप ये कहेंगे ये आम जनता कौन है? ये वही मजदूर हैं जो पहले मिलों में काम कर रहे थे, कारखानों में काम कर रहे थे, माइंस में काम कर रहे थे, जिनको मोटिवेट किया गया कि आपको अच्छी तनख्वाह दी जाएगी, आइए सेना ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो ब्रिटेन ने भारत से, ऑस्ट्रेलिया से, न्यूजीलैंड से, कनाडा से, अफ्रीका में अपनी जितनी पोजीशंस हैं वहाँ सबसे वहाँ के नेटिव्स को बुलाया। फ्रांस ने जहाँ जहाँ पर उनकी कॉलोनीज हैं वहाँ से तो बुलाया ही, और ब्रिटेन और फ्रांस ने अपने देशों से भी मजदूरों को सेना में उतारा। 10 लाख लोगों का मर जाना कुछ ही मैटर ऑफ डेज में बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ा जो है वो सैन्य मिलिट्री फेलियर है, मतलब मिलिट्री जनरल्स का। ठीक है, यहाँ पर सवाल बनता है कि स्ट्रेटजी क्या थी, खैर उसको आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखिएगा द ईस्टर्न फ्रंट। अब यही सब चीजें ट्रेंच वॉरफेयर ईस्टर्न फ्रंट में समझते हैं क्या हो रहा था। ठीक है, now even as the war on the western front claimed thousands of lives, both sides were sending millions more men to fight on the eastern front. देखिए वेस्टर्न फ्रंट में लाखों लोग मर गए थे, लेकिन फिर भी ईस्टर्न फ्रंट में भेजे जा रहे थे सैनिक दुनिया भर के, ठीक है। Now this area was a stretch of battlefield along German and Russian border. देखिए जो वेस्टर्न फ्रंट है ना, वेस्टर्न फ्रंट में बेल्जियन सैनिक, फ्रेंच सैनिक और ब्रिटेन के सैनिक, तीनों सैनिक, और फिर बाद में इटली के सैनिक ने भी ज्वाइन किया वेस्टर्न फ्रंट में, ठीक है। उसके अलावा जो ऑस्ट्रिया के खिलाफ है इटली के सैनिक वहाँ लड़ रहे थे, सर्बिया के खिलाफ इटली के सैनिक वहाँ लड़ रहे थे, बुल्गारिया के खिलाफ इटली के सैनिक वहाँ लड़ रहे थे, ऑटोमन्स के खिलाफ इटली के सैनिक वहाँ लड़ रहे थे। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी फोर्सेस नहीं थे, लेकिन इटली की जो इटली की सैनिकों का कंसंट्रेशन जो है वो युद्ध में सदर्न पार्ट में था, ठीक है। सदर्न जो भी मतलब फ्रंट्स हैं वहाँ पर था। जो वेस्टर्न फ्रंट है यहाँ पर एलाइज लड़ रहे थे, ब्रिटेन, फ्रांस और बेल्जियम। जर्मनी, वेयर जर्मनी जो है वो वेस्टर्न फ्रंट में भी लड़ रहा था और ईस्टर्न फ्रंट में भी। ईस्टर्न फ्रंट में एलाइज की तरफ से केवल रशिया लड़ रहा था, किससे? जर्मनी से भी, ऑस्ट्रिया से भी, बुल्गारिया से भी और कॉकस में ऑटोमन से भी। सो रशिया ने ईस्टर्न फ्रंट पूरा संभाल रखा था, ठीक है। वैसे रशिया को रीइंफोर्समेंट्स पहुँच रहे थे सैनिकों के नाम से, सैनिकों के उसमें भी जनरल्स भी पहुँच रहे थे, उसके अलावा खाना भी पहुँच रहा था, वो सब था। लेकिन जब तक गैलीपोली कंट्रोल में नहीं था किसके, ऑटोमन के। लेकिन जब गैलीपोली रोक लिया, ऑटोमन ने अपने कंट्रोल में कर लिया, उसके बाद रशिया को फंस गई समस्या, फंस गई। फिर रशिया तक सामान पहुंचाना जो है वो बेल्टिक सी से जरूरी हो गया, या बेल्टिक सी को पार करके पीछे से, तो वो तो सर्दी के समय में तो जम जाता है, वो वहाँ से सामान पहुंचाना नामुमकिन था। तो रशिया के पास, रशिया के लिए समस्या खड़ी हो गई। रशिया के पास सैनिक थे लेकिन वो सैनिक ऑर्गेनाइज्ड नहीं थे, मिलिट अच्छी तरीके से जो है वो इक्विप्ड नहीं, नहीं था रशिया, भले ही उसके पास सैनिकों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। लेकिन यहाँ पर आपको ये समझ आता है कि Germany was indulge in western front as well as eastern front. Russia eastern front में तो लड़ ही रहा था, ऑस्ट्रिया से भी लड़ रहा था और कॉकस में ऑटोमन से भी लड़ रहा था, जबकि फ्रांस और ब्रिटेन केवल वेस्टर्न फ्रंट में लड़ रहे थे। लेकिन फ्रांस और ब्रिटेन के सैनिक जो है वो ऑटोमन एम्पायर से भी लड़ रहे थे, ठीक है, कुछ समय तक वहाँ पर भी लड़े। तो यहाँ पर कई स्पेकुलेशंस उठते हैं कि युद्ध का फायदा अल्टीमेटली हो किसे रहा था, क्योंकि युद्ध का नुकसान तो जर्मनी और रशिया को हुआ सबसे ज्यादा। जर्मनी, रशिया और ऑस्ट्रिया हंगरी को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। रशिया को तो इतना नुकसान हुआ कि वहाँ पर तख्ता पलट हो गया, यानी वहाँ के शासक को, जार को इतना नुकसान हुआ कि उसका तख्ता ही पलट हो गया, क्योंकि जार का जो लड़का था वो बीमार था, उसको खून, मतलब उसका खून का धक्का नहीं बनता था, यानी उसका जख्म भरता नहीं था, तो उसके पास virtually he did not had any heir, उसके पास उत्तराधिकारी नहीं था, और भी बहुत सारे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटीज थे। ऐसे तो ऑस्ट्रिया के पास भी उत्तराधिकारी नहीं था, उसके लड़के भी, भी उसके लड़के ने सुसाइड कर ली थी, उसकी बीवी को मार दिया गया था। ऑस्ट्रिया के शासक ने भी अपने भतीजे को, फर्डिनेंड को जो है वो अपना उत्तराधिकारी चूज किया था, ठीक है। लेकिन युद्ध का जो व्यापक, मतलब जो नुकसान है वो जर्मनी को झेलना पड़ा, ऑस्ट्रिया हंगरी को झेलना पड़ा और रशिया को झेलना पड़ा। और फ्रांस और ब्रिटेन जो है वो उन्होंने केवल इंडस्ट्रियलाइज किया, युद्ध का उन्हें बहुत फायदा पहुँचा।
यूएस को अभी हमने युद्ध में नहीं उतारा, यूएस को आगे उतारेंगे, ठीक है। लेकिन ये अंत में देखेंगे, अंत में हम मतलब आके हम लास्ट में कंक्लूजन्स क्रिएट करेंगे किसको फायदा हुआ किसको नुकसान हुआ, लेकिन आप अपने अंदर जो है वो धीरे-धीरे उन कंक्लूजन्स को डराइव करना शुरू कीजिए, ठीक है। सो ईस्टर्न फ्रंट की बात कर रहे हैं, मैंने बोला सेकंड पॉइंट में देखिए, this area was a stretch of battlefield along the German and Russian borders. Here Russians and Serbs battled Germans, Austrians and Turks. The war in the East was a more mobile war than that in the West. Here too, however, slaughter and stalemate were common. By 1916, Russia's war effort was near collapse. Unlike the nations of Western Europe, Russia was yet to become industrialized. As a result, the Russian army was continually short on food, guns, ammunition, clothes, boots and blankets. Moreover, the Allies were unable to ship supplies to the Russian ports. In the north, a German naval fleet blocked the Baltic Sea. Russia के साथ देखिए क्या समस्या है। रशिया के पास भले ही सेना 6 मिलियन की हो, लेकिन उसमें से एक तिहाई यानी लगभग 2 मिलियन सैनिकों के पास तो बंदूकें ही नहीं है। समझ रहे हैं? विश्व युद्ध में इतना बुरा हाल था कि सबसे आगे जो सैनिक चल रहा है उसके पास बंदूकें होती थी। जब एक ट्रेंच से फेंके जाते थे सैनिक दूसरे की तरफ, तो जो आगे सैनिक चल रहा है उसके पास बंदूकें होती थी, और जो पीछे सैनिक चल रहा है ना उसे ये हिदायत दी जाती थी, जब तुम्हारे सामने वाला सैनिक मर जाए तो तुरंत उसकी राइफल उठा लेना। तो जो राइफल्स की कमी थी इनके पास, उसको पूरा करने का ये तरीका था कि जब सामने वाला सैनिक मर जाए तो तुरंत उसकी राइफल उठा लेना। तो आधे से ज्यादा सैनिक तो बगैर राइफल के दौड़ा रखे थे उन्होंने, खासकर रशिया ने। ऐसा नहीं है कि फ्रांस और ब्रिटेन के पास सभी के पास राइफल्स थी, खास उनके पास भी राइफल्स की कमी थी, लेकिन खास कर पे रशिया के पास आर्म्स एमुनिशंस की कमी थी। लेकिन वो कमी बढ़ गई जब कॉन्स्टेंटिनोपल वाले रास्ते से ऑटोमन्स ने जितना भी मेडिटेरेनियन सी से रीइंफोर्समेंट पहुँच रही है रशिया को, उसे रोक दिया, और दूसरा बाल्टिक सी वाले रीजन पर डेनमार्क और नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड को जर्मनी ने बोला कि अगर तुमने पास होने दिया तो बहुत मार लगाएँगे, और अपनी वॉरशिप्स वहाँ पर लगा दी, और ब्रिटेन से जो है वो रशिया को रीइंफोर्समेंट्स नहीं पहुँची। और सर्दियाँ आ गई थी तो घूम के भी नहीं जा सकते थे आर्कटिक वाले रीजन से, वो सब जम चुका था, और उस तरह के शिप्स अभी डेवलप नहीं हुए थे कि जो आर्कटिक को, जमे हुए आर्कटिक को पार कर सके। तो रशिया के लिए बेसिकली समस्याएँ बढ़ती जा रही थी, ठीक है। आगे देखिए, सो ये सारे पॉइंट मैंने आपको समझाए ही दिए हैं ऑलरेडी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब ये मैप देखिएगा ईस्टर्न फ्रंट का, ठीक है। अब ईस्टर्न फ्रंट में ऊपर देखिए बाल्टिक सी और नीचे देखिए ब्लैक सी। ये जो ग्रीन वाली लाइन है, इस ग्रीन वाली लाइन तक मैक्सिमम जो है वो जर्मन सेनाएँ बढ़ सकी रशिया में। और उसी के विपरीत ये जो आपको देखिए उस बॉक्स में देखिए, सबसे पहला further Russian advance in 1914, Germany के अंदर जो आपको दिख रहा है ऑस्ट्रिया के अंदर, this was the farthest advance, यहाँ तक पहुँच सके थे।
ठीक है, और जो बीच में आपको ये डबल दिख रहा है, this was the front line, ये फ्रंट लाइन थी 1917 की। ठीक है, और उसके अलावा नीचे बुल्गारिया के नीचे देखिएगा, ये जो रेड लाइन है, this is Gallipoli campaign 1915 का। अब ये जो टर्की वाला रीजन है, देखिए बल्गेरिया, मैंने बोला ना Adrianople, the treaty of Bucharest मैंने आपको बताई थी पिछले सेशंस में, जिसमें मैंने आपको बताया था कि एड्रियानोपल जो है वो टर्की को वापस दे दिया गया था, क्योंकि एड्रियानोपल टर्की का काफी पुराना शहर रहा है, और अगर एड्रियानोपल टर्की के पास रहता है तो जो डार्डेनल्स जो स्ट्रेट हैं जहां से इस्तानबुल को रास्ता जाता है, उस डार्डेनल स्ट्रेट के दोनों साइड का हिस्सा जो है वो टर्की के पास रहेगा। That means Balt, that means, अ, जो ब्लैक सी है उसमें कौन ट्रेड करेगा, कौन ट्रेड नहीं करेगा, कॉन्स्टेंटिनोपल के रास्ते कौन ट्रेड करेगा, कौन ट्रेड नहीं करेगा, ये दोनों छोरों से, दोनों साइड से, डार्डेनल स्ट्रेट के दोनों साइड से डिसाइड करेगा टर्की। इसीलिए एड्रियानोपल टर्की के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए ट्रीटी ऑफ बुखारेस्ट में फाइनली टर-, टर्की ने या यंग टर्क्स के प्रेशर डालने पर उन्हें दे दिया गया क्या, एड्रियानोपल। और ये समस्या बन गई एलाइज के लिए, क्यों? क्योंकि जब एड्रियानोपल मिल गया टर्की को तो उसने जो है वो गैलीपली पेनिनसुला में स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाई, और जो डार्डेनल स्ट्रेट है, अभी आपको ये नजर समझ नहीं आ रहा होगा लेकिन अगला जो मैं आप दिखाऊंगा उसमें क्लियर हो जाएगा, ठीक है। जो डार्डेनल स्ट्रेट है उसको जो है वो ब्लॉक कर लिया किसने, ऑटोमन्स ने, और ब्लैक सी के रास्ते अब रशिया को रीइंफोर्समेंट्स मेडिटरेनियन सी से अलाइज नहीं पहुंचा सकते, इसीलिए गैलीपली में युद्ध छिड़ा, ठीक है। तो ये बिल्कुल कोने में आपको जो नजर आ रहा है, दिस इज द गैलीपली में 1915 में जो युद्ध हुआ है, ठीक है। So this is the eastern front line, ये ईस्ट में युद्ध छिड़ रहा है, देख रहे हैं आप क्लियरली। रशिया जो है वो जर्मनी से लड़ रहा है, रशिया ऑस्ट्रिया से लड़ रहा है, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया हंगरी सर्बिया से लड़ रहा है, और रशिया जो है वो बुल्गारिया से लड़ रहा है, रशिया कॉकस में टर्की से लड़ रहा है, और एलाइज जो है वो गैलीपली में टर्की से लड़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, Now in the south the Ottomans still control the straits leading from Mediterranean to the Black Sea, ठीक है। दक्षिण में ऑटोमन्स मेडिटेरेनियन से ब्लैक सी के बीच का जो स्ट्रेट है डार्डेनल्स उसको कंट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि एड्रियानोपल या एड्रीन जो है वो किसके कंट्रोल में है, टर्की के। Now the Russian army had only one asset, its number. Russia के पास केवल एक जो है वो एक एसेट है रशिया के पास, वो है उसकी संख्या। क्यों? क्योंकि पर्शियन गल्फ में भी सपोर्ट नहीं मिल सकता, वहां पर भी ब्रिटेन ने अपना कंट्रोल कर रखा है। बाल्टिक सी से जर्मनी नहीं आने दे रहा और ब्लैक सी से टर्की नहीं अंदर आने दे रहा ट्रेड, ठीक है। टर्की ने डार्डेनल्स को कंट्रोल में किया है। Now throughout the war the Russian army suffered enormous battlefield losses, more than 2 million Russian soldier, Russian soldiers were killed, ठीक है। 20 लाख से ज्यादा रशियन सैनिकों की मृत्यु हुई, बहुत बड़ी संख्या है। 20 लाख भारत के कुल सैनिकों की संख्या है, मतलब उससे कुछ ज्यादा है, लेकिन मोटे तौर पर आप 2 मिलियन कह सकते हैं, So more than 2 million Russian soldiers were killed, उतने तो मर गए उनके, और captured in 1915 alone, and yet the army continually rebuilds its rank from country's enormous population. For more than 3 years, the battered Russian army managed to tie up hundreds of thousands of German troops in the east. The Germany could not hurl its full fighting force at the west. Russia का बेसिकली अलाइज में काम क्या था? रशिया का काम यह था कि ब्रिटेन ने बोला, ब्रिटेन और फ्रांस ने, कि मेडिटरेनियन और बाल्टिक सी के रास्ते तुम्हें हम राशन पानी एम्यूनिशन सब पहुंचाते रहेंगे, तुम्हें बस जर्मनी को ईस्टर्न साइड में उलझा के रखना है ताकि जर्मनी अपने सारे फोर्सेस का इस्तेमाल वेस्ट में ना कर सके। अगर रशिया युद्ध में नहीं उतरता ना, और अगर जर्मनी अपने सारे फोर्सेस का यूज जो है वो वेस्ट में कर देता, तो फ्रांस जो है वो तब श्लाइफन प्लान कामयाब हो जाता, 6 हफ्तों में फ्रांस टूट जाता। क्योंकि जर्मनी के पास इतनी, ऐसा नहीं है कि जर्मनी के पास सबसे बड़ी सेना थी, लेकिन जर्मनी के पास सबसे ज्यादा डेवलप्ड सेना थी, इक्विपमेंट के तौर पे भी, प्लान्स के तौर पे भी, डिसिप्लिन के तौर पे भी। ठीक है, ब्रिटेन के पास तो सेना थी नहीं बड़ी संख्या में, और फ्रांस के पास आर्टिलरी कम थी, रशिया के पास, जर्मनी के पास सारी चीजें अवेलेबल थी। इसीलिए सर्बिया वाला इश्यू बनाकर रखा गया ताकि रशिया वहां पर स-, अपने आप को जो है वो जोड़ के रख सके यूरोप के साथ, और समय आने पर रशिया जो है वो जर्मनी को ईस्टर्न फ्रंट में उलझा ले। ये बहुत गहरी पॉलिटिक्स चल रही थी। ठीक है, खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। Now war becomes global. अब वॉर जो है वो ग्लोबल कैसे बन गई? मैंने आपको वेस्टर्न फ्रंट समझाया, मैंने आपको ईस्टर्न फ्रंट समझाया, मैंने आपको ऑटोमन एम्पायर के साथ जो युद्ध चल रहा है वो समझाया, मैंने आपको ऑस्ट्रिया, हंगरी और सर्बिया का कॉन्फ्लिक्ट समझाया, मैंने आपको इटली के मोटिव समझाए, लेकिन ये ग्लोबल कैसे बन गई आइए देखते हैं। ठीक है, now geographical widening of the war actually had begun soon after the conflict started. Japan entered the war on the allied side. देखिए कुछ ही हफ्तों बाद जब जापान को दिखा कि जर्मनी युद्ध में उलझ गया, तो जापान ने जो है वो जर्मनी के खिलाफ यानी अलाइज की तरफ से युद्ध छेड़ दिया, क्योंकि जापान और ब्रिटेन की ट्रीटी जो है वो पहले से हो गई थी, क्योंकि ब्रिटेन जो है वो टेक्नोलॉजी दे रहा था जापान को। ठीक है, और यूएस से भी ब्रिटेन, यूएस से भी जापान जो है वो टेक्नोलॉजी ले रहा था। अभी तक यूएस नहीं उतरा है, ठीक है, जापान युद्ध में उतरा है क्योंकि जापान को पता था कि जो पैसिफिक में जर्मन जितनी भी आइलैंड्स हैं, क्योंकि जापान को अपनी इंपीरियल मोटिव पूरे कर रहे थे। अब एशिया पर, लगभग पूरे एशिया पर यूरोप का कंट्रोल है, लगभग पूरे अफ्रीका पर यूरोप का कंट्रोल है, और जो नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका है वो यूएस के कंट्रोल में है, भले ही कॉलोनाइज ना किए हों लेकिन इकोनॉमिकली उनके कंट्रोल में है। तो जापान के लिए बच जाता है केवल रशिया, जो इमीडिएट पड़ोसी हैं, कोरिया, रशिया, चाइना और साउथ ईस्ट एशिया में जो आइलैंड्स हैं जो कि रिलेटिवली कमजोर इंपीरियलिस्टिक शक्ति जर्मनी के पास है, और अभी जब वो युद्ध में है तो वो और कमजोर है। तो जर्मनी में फाय-, जर्मनी ने, सॉरी नॉट जापान ने दोहरा फायदा अपनाया। जापान ने जीतने वाली शक्ति के साथ यानी अलाइज के साथ भी अपना रिलेशन बनाया, और जो हारने वाली शक्ति है जर्मनी, उससे भी अपने आइलैंड्स जो हैं वो छीन लिए।
सो, जो गिनी आइलैंड्स हैं या अन्य पैसिफिक रीजन में जितने भी जर्मन पोजीशंस थी उन पर जो है वो जापान ने अटैक कर दिया। और जापान को चाइना को कॉलोनाइज करना था, चाइना को कॉलोनाइज करने के लिए जापान के पास बहाना नहीं था, तो ये बहाना जापान को मिल गया। जापान ने तुरंत जर्मनी की जो सिंगटोई की जो इस वाले रीजन की, ठीक है, मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि जापान ने किस तरह जर्मनी की कॉलोनीज पर अटैक किया। जर्मनी की कॉलोनीज पर जापान ने अटैक करना शुरू किया चाइना में, ये बहाना मिल गया जापान को फर्दर कॉलोनाइज करने का चाइना में। सो, एक बार जर्मनी की कॉलोनी को बहुत आसानी से जापान ने एक्वायर कर ली, जापान की मिलिट्री शक्ति बहुत ज़्यादा, और अभी अभी रशिया से जीते थे कुछ साल पहले, जापान का कॉन्फिडेंस पीक पे था, उन्होंने ज़बरदस्त तरीके से अपने आप को मिलिट्राइज किया और वो सभी यूरोपियन शक्ति से इतना दूर हैं तो वो पीसफुली अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज कर सकते हैं। सो, जैसे ही they set their foot on China, बहुत आसानी से एक हफ्ते के अंदर उन्होंने जर्मनी की कॉलोनी को वहां से हटा दिया और अब उन्होंने चाइना पर अपना अधिकरण करना शुरू किया। वो एक अलग आपको मैं टॉपिक में कराऊंगा कि जापान ने किस तरह चाइना को कॉलोनाइज किया है, ठीक है। जापान, जापानीज इंपीरियलिज्म मैंने वर्ल्ड वॉर से पहले तक का कराया आपको, फिर अब जापानीज इंपीरियलिज्म में आपको वर्ल्ड वॉर के दौरान और सेकंड वर्ल्ड वॉर से पहले का और सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद तक का क्या रहा वो एक अलग टॉपिक में आपको समझाऊंगा मैं, ठीक है। लेकिन जापान ने बहुत जल्द जो है वो एलाइज का साथ दिया और जर्मन कॉलोनीज को अपने कंट्रोल में किया। नेक्स्ट देखिएगा, the Ottoman Turks and later Bulgaria allied themselves with Germany and Central Powers. Ottoman Turks को ब्रिटेन ने भी जो है वो अपने साथ जोड़ने की कोशिश करी, यानी अलाइज ने भी, लेकिन जर्मनी ने क्लियर बात बोली थी कि देखो रेल मार्ग बनेगा, सबको फायदा होगा। और ऑटोमन टर्क जो है वो इतने खास फैन नहीं थे अलाइज के, तो इसलिए जर्मनी की बात वो तुरंत मान गए। और उनको पता था कि जो गैलीपली वाला रीजन है ये हमारे पास है, तो रशिया को अगर पावरफुल बनना है तो मेडिटेरेनियन से ट्रेड करना है तो हम बैठ के चुंगी खाएंगे। सो चुंगी का मतलब होता है टोल, सो हम बैठ के टोल खाएंगे, ठीक है। इससे बढ़िया क्या करते हैं, हम जर्मनी का साथ देते हैं। तो बुल्गारिया रास्ते में पड़ता ही है, तो बुल्गारिया भी जुड़ गया किसके साथ, क्योंकि बुल्गारिया सर्बिया के खिलाफ है, सर्बिया जो है वो रशिया के साथ है, तो ऑटोमेटिकली ये पुरानी राइवलरीज चल रही हैं। तो हम जितना कन्वीनियंटली बोल देते हैं ना कि बुल्गारिया रशिया के खिल-, बुल्गारिया सर्बिया के खिलाफ है, ठीक है, सर्बिया रशिया के साथ है, ये जो इतना कन्वीनियंटली दुश्मनियां बन जाती है ना, ये जो मतलब डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं, ये पॉलिटिक्स होती है बेसिकली। ये क्रिएट किया गया है, सर्बी, सर्बिया का मामला बल्कान्स में क्रिएट किया गया ताकि जर, ताकि रशिया जो है वो इन, इंडल्ज्ड रहे यूरोप की गतिविधियों में और समय आने पर ईस्टर्न फ्रंट प्रोवाइड करे जर्मनी के खिलाफ, ताकि ब्रिटेन को फायदा हो। जो अल्टीमेट जो पीछे लोग बैठे हैं ना दिमागदार, वो ब्रिटेन में बैठे हैं, ब्रिटेन में भी फ्रांस में भी, मतलब जो पुराने खिलाड़ी हैं इस इंपीरियलिज्म के गेम के, ठीक है। तो ये बहुत डीप पॉलिटिक्स है, आपको धीरे धीरे समझाऊंगा मैं, ठीक है। खैर, the Ottoman Turks and later Bulgaria allied themselves with Germany and Central Power. They widened the conflict further. अब देखिए, जितने ज्यादा देश जुड़ते जाएंगे उतनी ज्यादा भूमि पर युद्ध होगा, सिंपल सी बात है। By early 1915, the only major neutral power left besides United States was Italy.
यूरोप में बड़ी न्यूट्रल पावर इटली बचा, स्विट्जरलैंड है लेकिन वो बड़ा नहीं है, right. Norway, Sweden, Norway, Finland और स्वीडन है वो, लेकिन बड़ी बड़ी औद्योगिक शक्ति नहीं है वो। बड़ी औद्योगिक शक्ति है आपकी यूएस और इटली जो अभी न्यूट्रल है। And Italy joined the Allies in April. नौ महीने बाद इटली भी ज्वाइन कर लेता है अप्रैल में किसको? एलाइज को, contrary to the to their existing triple alliance. Triple alliance में क्या था? जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली एक साथ रहेंगे, but Italy joined the triple entente, right. John जो इटली है उसने अपनी ट्रीटी वायलेट कर दी। ना युद्ध चल रहा था, किसी को फर्क नहीं पड़ता किसने किसको ज्वाइन किया, बाद में वो तो युद्ध को, युद्ध के बाद में डिसाइड किया जाएगा। Now none of these alliances gave an advantage to either side, but they give military leaders more war zones in which to try to secure victory. देखिए इटली का, इटली अगर ऑस्ट्रिया के साथ साथ जुड़ जाता है या अगर इटली अगर एलाइड के साथ जुड़ा भी है तो कुछ खास फर्क पड़ा नहीं। बेसिकली उससे युद्ध का एक्सटेंट बढ़ गया और ज्यादा सैनिक जो है वो मरने लगे, क्योंकि युद्ध ने क्या रूप ले लिया था, ट्रेंच वॉरफेयर का। सो जैसे ही जहां पर भी फ्रंट खुलता था वहां पर ट्रेंचेस डल जाती थी और ट्रेंच जो है वो स्टेलमेट में डाल देती है युद्ध को, और अब बस लाखों के हिसाब से सैनिक मर रहे हैं। सो अगर इटली युद्ध में उतरता भी है तो इटली ऑस्ट्रिया के खिलाफ मोर्चा जब खोलेगा तो वहां पर ट्रेंच डाल देगा बेसिकली, राइट। सो ट्रेंच डालने से हो क्या रहा है, कुछ फायदा तो हो नहीं रहा, टेरिटोरियल गेन तो हो नहीं रहा, उससे सैनिक ही मर रहे हैं। लेकिन बेसिकली ट्रेंच डालने से क्या हो जा रहा है कि या और कोई जुड़ जाता है, अगर एलाइज के साथ जुड़े या सेंट्रल पावर्स के साथ जुड़े, बेसिकली वो बड़ा युद्ध क्षेत्र देता है और सैनिकों को मारने के लिए, और कोई फायदा नहीं हो रहा उससे, ठीक है। Now as the war dragged on, the Allies desperately searched for a way to end stalemate. A promising strategy seemed to attack a region in the Ottoman Empire known as Dardanelles. अब ये डार्डनल्स वाले रीजन पर अटैक करना जो है वो विंस्टन चर्चिल का आइडिया था कि वहां करते हैं हम, रशिया को सपोर्ट देते हैं, क्योंकि ये जो स्टेलमेट है, ये जो स्टेलमेट हमें तोड़ना है ना, दैट मीन्स जर्मनी का ईस्टर्न, क्योंकि देखिए जो एलाइज फोर्सेज है ना उन्हें ये लगा कि जर्मनी को ईस्टर्न वेस्टर्न फ्रंट में दोनों में उलझा देंगे तो जल्दी युद्ध खत्म हो जाएगा, इसलिए रशिया जो है वो उतर आया युद्ध में पहले ही, ठीक है। लेकिन जर्मनी पावरफुल था, स्टेलमेट होने के और ट्रेंचेस डलने के बावजूद भी उसने अपनी बाउंड्रीज को रोक कर रखा हुआ था, युद्ध नहीं खत्म हो रहा था। प्लस बाल्टिक सी और नीचे अब ऑटोमन को अपने साथ जोड़ लिया जो जर्मनी ने, और उन्होंने जो डार्डनल्स को कंट्रोल कर लिया है, रशिया पर प्रेशर बढ़ता गया। अब रशिया पर इतना प्रेशर बढ़ रहा था और रशिया में इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स इतने ज्यादा बढ़ रहे थे कि अलाइज को डर था कि आज नहीं तो कल रशिया जो है वो युद्ध से या तो पीछे हट जाएगा या तो जर्मनी उसको हरा देगा, क्योंकि जर्मनी ने पोलैंड को कंट्रोल में कर लिया और अब ज्यादा समय नहीं था कि पीटर्सबर्ग को जर्मनी अपने कंट्रोल में ले ले। तो ऐसा ना हो कि जर्मनी रशिया को हरा दे या जर्मनी रशिया को विवश कर दे युद्ध से बाहर निकलने में, और जर्मनी जो है वो ईस्टर्न फ्रंट से मुक्त हो जाए। फिर जो जर्मनी वेस्टर्न फ्रंट में अपना मुंह करेगा ना, तो एलाइज उसको कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, एलाइज वहाँ पर हार जाएँगे, ठीक है। इसीलिए एक यहाँ पर नई स्ट्रेटजी बहुत ज़रूरी थी, रशिया तक रीइंफोर्समेंट्स पहुंचाना बहुत ज़रूरी था, इसलिए ऑटोमन्स को हराना बहुत ज़रूरी था। इसलिए यहाँ पर चर्चिल ने कहा he was the first lord of admiralty, ठीक है, मतलब first lord of admiralty basically क्या होता है, जो नेवी होता है उसका जो सबसे टॉप मोस्ट रैंक होती है नेवी की, ठीक है, वो था उस समय विंस्टन चर्चिल। और उसने कहा कि जो डार्डनल स्ट्रेट है वो हमें अपने कंट्रोल में करना पड़ेगा, इस्तानबुल को अपने कंट्रोल में लेते हैं हम और इस्तानबुल के रास्ते जल्दी से जल्दी रीइंफोर्समेंट्स रशिया पहुंचाते हैं ब्लैक सी के रास्ते, ताकि रशिया को आर्मी यानी कि रशिया को हथियार मिल सके और ईस्टर्न फ्रंट में हम युद्ध को और देखिए ब्रिटेन, बेल्जियम, फ्रांस के लिए बेहतर क्या है कि ईस्टर्न फ्रंट में नुकसान हो, क्योंकि युद्ध अपने साथ जो त्रासदी लेकर लाता है वो त्रासदी लेकर आता है वो यानी ट्रेजेडीज जो लेकर आता है युद्ध अपने साथ, जो कंसिक्वेंसेस लेकर आता है वो इकोनॉमी को कई साल पीछे धकेल देते हैं। इसलिए जो वेस्टर्न शक्तियां उनके लिए तो यही फायदेमंद था ना कि जो जितना भी डैमेज हो वो ईस्टर्न साइड में हो, ताकि हमारे ट्रेड को कोई असर ना हो। और इनफैक्ट अगर ईस्टर्न साइड में डैमेज होता है तो रशिया भी कमजोर हो जाएगा और जर्मनी भी कमजोर हो जाएगा, इससे फ्रांस और ब्रिटेन खुलकर जो है वो अपनी शक्ति को एक्सपेंड करेंगे। तो काफी डीप जो है वो उनका मतलब, अ, मोटिव था, ठीक है, केवल पॉलिटिकल नहीं था, केवल इकोनॉमिकल नहीं था, बहुत सारी चीजें आपको जोड़कर चलनी पड़ेंगी, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, a promising strategy seem to be, uh, to attack a region in Ottoman Empire known as the Dardanelles. This narrow sea strait was the gateway to the Ottoman capital Constantinople. ठीक है, आगे मैं आपको मैप में दिखाऊँगा कैसे, लेकिन पहले आप ये मैप देखिए ध्यान से। अब ये मैप आपको क्लियरली फिर से वार जोन्स दिखा रहा है, ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के वॉर जोन्स आपको क्लियरली नजर आएँगे। तो मैं साइड हो जाता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और मुझे अब एक्सप्लेन करने की जरूरत आपको ना पड़े, आपको तुरंत पता होना चाहिए। देखिए मैप में आपको क्या-क्या पता होना चाहिए, और अगर आंसर राइटिंग में आता है तो आपके पास बनाने के लिए आपको तुरंत क्या पता होना चाहिए, आपको वेस्टर्न फ्रंट, ईस्टर्न फ्रंट में, वेस्टर्न फ्रंट में जर्मन फोर्सेस ने कहां तक एक्सटेंड किया, फ्रांस ने कहां तक यानी एलाइज ने कहां तक आगे पीछे धकेला जर्मन्स को, और फ्रंट लाइन कहां पर बनी यानी ट्रेंचेस कहां बनी। सिमिलरली ईस्टर्न साइड में जर्मन सेना कहां तक बढ़ी, रशियन सेना कहां तक बढ़ी, और बीच में ट्रेंच लाइन कहां बनी। उसके अलावा कॉकस वाला रीजन आपको पता होना चाहिए, बुल्गारिया वाले रीजन में जो रशिया लड़ रहा है वो, ऑस्ट्रिया, सर्बिया, इटली, ऑस्ट्रिया, इन सारे बॉर्डर्स में आपको पता होना चाहिए युद्ध हो रहा है, इन सारे बॉर्डर्स का आपको पता होना चाहिए, ये मैप आपको ड्रॉ करना आना चाहिए। और फिर अंत में जब ट्रीटी वाला, ट्रीटी वाला आपको पॉइंट बताऊँगा तो बीच में आपको बनाना आना चाहिए कि जब ट्रीटी हुई और ट्रीटी से पहले जब आर्मिस्टिस साइन किया गया यानी युद्ध विराम जब साइन किया गया तो कहां पर लाइन खींची, कहां पर जो है वो सेनाएँ मौजूद थी।
तो जब आंसर राइटिंग की बात आती है ना, तो ये मैप आपको बनाना आना चाहिए, तुरंत आपके हाथ में सेट होना चाहिए कि यूरोप ऐसे ऐसे यूरोप है। अब देखिए जो एग्जामिनर है वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है कि आप बहुत एक्सपीरियंस्ड और बहुत प्रोफेशनल कार्टोग्राफर हैं, नहीं, वो ये देखना चाहता है कि आपको बेसिक चीज़ें पता है या नहीं है। ठीक है, आपको यूरोप का मैप और आपको जो है वो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड की थोड़ी नॉलेज हो यूरोप की, कौन कहाँ पर है। और ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही मेसी सा मैप बनाए, थोड़ा सा डिसेंट, लेकिन नॉट, आप ये मत कोशिश करें कि एग्जैक्ट कार्टोग्राफी आप कर दें, नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि पेनिनसुला है तो कितना है, थोड़ा बहुत तो आपके ड्रॉ करने से अंदाज़ा लगना चाहिए कि व्यक्ति ने प्रैक्टिस करी है, है ना। जो एग्जामिनर है उसको दिखना चाहिए कि आपने 150 बार यूरोप का मैप अपने हाथ से बनाया हुआ है, ठीक है, आप बनाना जानते हैं, राइट। सो इसीलिए मैं अभी आपको मैं बार-बार दिखा रहा हूं। सो मैं साइड हो जाता हूं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा और इसमें ढूंढिएगा, सारी चीजें दी गई है, कहां पर युद्ध हुआ है, कौन, ये, ये बेसिकली मैप है सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट बैटल्स हुई हैं उन बैटल्स की डेट लिखी हुई है कि कौन सी बैटल इंपॉर्टेंट कहाँ हुई है, किसने जीती और किस समय हुई, और बाकी सारी फ्रंट लाइन वगैरह वो सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं। So make sure you take a screenshot of this map. I am getting, मैं जो है वो साइड में जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। नाउ नेक्स्ट आता है डार्डनल्स वाला पॉइंट ही आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। Now by securing the Dardanelles the Allies believed that they could take Constantinople, defeat the Turks and establish supply line to Russia. Dardanelles को अगर कंट्रोल में करेंगे तो कॉन्स्टेंटिनोपल भी अपने कंट्रोल में आएगा, टर्क्स भी हार जाएँगे। देखिए कॉन्स्टेंटिनोपल अपने कंट्रोल में आ जाता है तो फिफ्टीन सेंचुरी में गया था वो मुसलमानों के हाथ में, अब जाके वो अब क्रिश्चियंस के हाथ में आएगा। लेकिन ट्वेंटी सेंचुरी तक आते आते कोई मतलब रह नहीं गया था इन बातों का, ठीक है, पॉलिटिकल हो गई थी सारी बातें। क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स के बीच का युद्ध नहीं था अब, अब बड़े बड़े मर्चेंट्स और कैपिटलिस्ट और उनके, उनके पीछे बैठी सरकारें और मोनार्क्स और मिलिट्री जनरल्स, इन सब के इंटरेस्ट छुपे हुए थे, ठीक है। खैर पार्टियों के इंटरेस्ट छुपे हुए थे। सो, अगर कॉन्स्टेंटिनोपल बेसिकली जो भी कंट्रोल करता है ना, वो मेडिटरेनियन से रशिया के ट्रेड को कंट्रोल करता है, वो यूरोप से Central Asia as well as Arabian और पर्शियन रीजन का जो पूरा ट्रेड है उसको कंट्रोल करता है। वो कॉन्स्टेंटिनोपल से बैठे बैठे जो Persian Gulf as well as Red Sea से आने वाला जो ट्रेड है उसको कंट्रोल करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कॉन्स्टेंटिनोपल। सो ब्रिटेन के लिए तो ब्रिटेन के लिए आँखों का तारा है, कॉन्स्टेंटिनोपल उनके पास आ गया तो कमाई में चार चाँद लग जाएँगे, क्योंकि स्वेज कनाल के खुल जाने के बाद कॉन्स्टेंटिनोपल की तो बहुत ज्यादा अहमियत बढ़ गई है, क्योंकि अब पहले जो पूरा अफ्रीका घूमकर आना पड़ता था, अब तो स्वेज कनाल के रास्ते सीधा मेडिटेरेनियन। सो अगर कॉन्स्टेंटिनोपल आपके पास है तो स्वेज कनाल भी आप कंट्रोल कर लो, तो रेड सी से आने वाला जितना भी ट्रेड मेडिटेरेनियन में और फिर मेडिटेरेनियन से कॉन्स्टेंटिनोपल के रास्ते जितना भी ट्रेड बाल्टिक सी और फिर रशिया जा रहा है, इन सब पे आपका कंट्रोल।
सो ब्रिटेन के लिए तो चांदी चांदी, कॉन्स्टेंटिनोपल अगर उनके हाथ में आ जाए, ठीक है। सो उसी चीज को करने के लिए वो कोशिश कर रहे हैं। देखते हैं क्या किया उन्होंने। Now they might even be able to mount an offensive into the Austrian heartland by way of Danube River. अगर कॉन्स्टेंटिनोपल वाला रीजन आता है तो वहाँ से ऑस्ट्रिया पर भी अटैक हो सकता है। Now Bradford to take Dardanelles Strait. Okay, the effort to take Dardanelles Strait began in 1915. It was known as the Gallipoli campaign. Gallipoli campaign क्यों कहा गया? क्योंकि गल-, गलीपली जो है वो एक पेनिनसुला है, मैं अभी आपको मैप में दिखाऊँगा, ठीक है। Now British, Australian, New Zealand and French troops made repeated assaults on Gallipoli Peninsula on the western sides of the strait. अब यहाँ पर ना बहुत ध्यान से देखिएगा, ब्रिटेन ने अपने ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के ट्रूप्स यहाँ पर भेजे, ब्रिटेन ने भारत के बहुत कम ट्रूप्स भेजे, एक, एक जो है वो रेजिमेंट भारत से आई थी, ठीक है। उसके अलावा ब्रिटेन ने न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की रेजिमेंट यहाँ पर भेजी और फ्रेंच ट्रूप्स भी आए, लेकिन बहुत कम, इटालियंस नहीं आए, बेल्जियन नहीं आए। इससे यहाँ पर क्लियरली पता चलता है जो कॉन्स्टेंटिनोपल पर कंट्रोल है ब्रिटेन चाहता है वो मेरे पास रहे, क्योंकि फ्रांस भी जानता है बहुत इंपॉर्टेंट है कॉन्स्टेंटिनोपल। सो फ्रांस को पता है कि अगर जीत जाते हैं हम गैलीपली का कैंपेन तो कॉन्स्टेंटिनोपल आएगा और हम आपस में बांटेंगे, इसलिए ब्रिटेन ने अपनी ज़्यादा सेना भेजी हुई है यहाँ पे एज कंपेयर टू फ्रांस, ताकि जब जीते तो वो क्लेम ब्रिटेन का रहे, फ्रांस का ना रहे, ठीक है। So British, Australian, New Zealand and French troops made repeated assaults on Gallipoli Peninsula on the western side of the strait. Turkish troops, some commanded by German officers, vigorously defended the region. अब उसको डिफेंड कौन कर रहा है? Turkish troops. टर्की को हथियार, टेक्नोलॉजी किसने दी? जर्मनी ने। और खास तौर पर जर्मनी ने टर्की को प्रोवाइड किए। वैसे टर्की के पास खुद के पास काफी रिसोर्सेज है, लेकिन जर्मनी ने अपनी तरफ से दिए, हथियार लो तुम, मिलिट्री जर्नल्स लो हमारे, और गैलीपली को प्रोटेक्ट करो, ठीक है। Now by May Gallipoli had turned into another bloody stalemate, ठीक है। मई तक गैलीपली में स्टेलमेट आ गया। स्टेलमेट का मतलब दोनों साइड की सेनाएँ अब आगे नहीं बढ़ पा रही। Both sides dug trenches from which they battered for the rest of the year. दोनों साइड्स ने ट्रेंचेस बना ली और ट्रेंच वॉरफेयर यहाँ पर भी शुरू हो गया। हर जगह ट्रेंच वॉरफेयर शुरू हुआ है, ठीक है। In December the Allies gave up the campaign and began to evacuate. They had suffered about 250,000 casualties. ढाई लाख लोग। देखिए जब ब्रिटेन से ये, ये कैंपेन शुरू हुआ था ना, तो ब्रिटेन ने कहा था कि पचास हजार पचहत्तर हजार लोग बहुत होंगे, लेकिन अंत में आते आते ढाई लाख लोग मरे, तब जाके जो है वो ब्रिटेन एलाइज ने वापस हो गए एलाइज, और ये जो कॉन्स्टेंटिनोपल वाला पूरा रीजन है इसको वो जीत नहीं सके, और Gallipoli was still under the command of Ottoman Turks. अब ये है देखिए मैप, अब इस मैप में आपको ये दिख रहा है बल्कान और ये दिख रहा है टर्की, और ये जो बल्कान और टर्की के बीच में आपको छोटा सा रीजन ऐसे कट सा लगा हुआ दिख रहा है ना, दिस इज कॉन्स्टेंटिनोपल। ये रास्ता है कॉन्स्टेंटिनोपल का। ये आपका एजियन सी है और ये आपका मेडिटेरेनियन है। सो मेडिटेरेनियन के रास्ते एजियन आइलैंड्स को डॉग डॉज करते हुए ये आपको जो हल्का सा पेनिनसुला नजर आ रहा है ना, जहां पर डार्डनल्स लिखा है उसके साइड में जो हल्का सा पेनिनसुला नजर आ रहा है, this is Gallipoli peninsula. So इस साइड गैलीपली पेनिनसुला, इस साइड मेनलैंड टर्की, बीच में से जो रास्ता निकल रहा है दिस इज डार्डनल स्ट्रेट। ये डार्डनल स्ट्रेट जो है वो फिर इस्तानबुल के बीच से गुजर रहा है एंड then ब्लैक सी। अगर जिसके कंट्रोल में ये गल-, गैलीपली पेनिनसुला का हाईलैंड आ जाएगा वो यहां से डार्डनल स्ट्रेट को गवर्न कर सकता है, और जो डार्डनल स्ट्रेट को गवर्न करेगा वो फिर इस्तानबुल के रास्ते ब्लैक सी के ट्रेड को गवर्न कर सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पॉइंट थी for both Turkey and as well as Britain. ठीक है, सो मैं साइड हो जाता हूँ, इस मैप का भी आप ले लेंगे जरूर स्क्रीनशॉट। ठीक है, और जैसा कि मैं आपको बोलता हूं बार-बार कि गूगल अर्थ जो एप्लीकेशन है अपने डिवाइस पर इंस्टॉल करें। वैसे बहुत बड़ी एप्लीकेशन है, इट टेक्स एटलीस्ट फोर, चार जीबी तो एटलीस्ट रैम होनी चाहिए आपके डिवाइस में ताकि ये ठीक से काम करे। लेकिन उसके अलावा अपने पीसी में चला सकते हैं अगर वहां पर ग्राफिक्स कार्ड हो, और अगर नहीं चल रहे हैं तो गूगल मैप्स खोलो यार, सिंपली सिंपली गूगल मैप्स खोलो, उसमें सैटेलाइट वर्जन ऑन करो और देखिए इन पॉइंट्स को देखिए। ज्योग्राफी पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका है Google Earth application. Google Earth application में आप अगर दो उंगली को पकड़ के ऐसे ऊपर को स्वाइप करते हैं तो थ्री डी में आ जाता है व्यू, ठीक है, अगर आप डिवाइस पे चला रहे हैं तो। और थ्री डी में इतना बेहतरीन आपको समझ आएगा ना सारा का सारा सिस्टम, मतलब ज्योग्राफी का। वहां पर जाके इन मैप्स को देखिए, ये जो Static मैप्स है इससे ज्यादा समझ आएगा आपको गूगल मैप्स में जाके एक बार देखेंगे तो बहुत मजा आएगा आपको पढ़ने में। मैं पर्सनली गूगल मैप्स का यूज करता हूँ ज्योग्राफी पढ़ने के लिए, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा। Now, despite the Allies' failure at Gallipoli, they remained determined to topple the Ottoman Empire in Southwest Asia. देखिए, गैलीपली में हार गए, लेकिन ऑटोमन एम्पायर को कमजोर तो करना ही है, क्योंकि अगर ऑटोमन एम्पायर मजबूत है और अगर बल्कान्स ने हाथ जोड़ लिया ऑटोमन के साथ और अगर ऑस्ट्रिया हंगरी जुड़ गए, तो मैंने आपको बताया ना ये पूरा का पूरा जो ट्रेड, ये पूरे के पूरे कंट्रीज अगर आपस में जुड़ जाते हैं तो ये अपनी अलग जो है वो ट्रेडिंग की दुनिया खोल लेंगे। भारत, भारत के बाद अफगानिस्तान के बाद पर्शिया के बाद टर्की के बाद बुल्गारिया के बाद, अ, क्या बोलते हैं ऑस्ट्रिया हंगरी और जर्मनी, ये सब अगर जुड़ गए तो ब्रिटेन का इतने सालों की मेहनत ठप हो जाएगी। दैट मीन्स टर्की को डिस इनकॉर्पोरेट करना बहुत जरूरी है। टर्की से सीरिया, मेसोपोटामिया यानी कि, अ, ये इराक वाला रीजन, बगदाद वाला रीजन और उसके अलावा सऊदी वाला रीजन टर्की से छीनना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन्हीं रीजन में ऑयल भी है बहुत भर भर के, भर भर के इन्हीं सब रीजन में तेल है, तो वो तेल भी चाहिए किसे, इन्हीं ब्रिटिश फोर्सेस को, क्योंकि अब धीरे धीरे ऑयल वॉरफेयर शुरू होगा। पहले जो है वो वॉरफेयर इंडस्ट्रीज के पीछे था, फिर वॉरफेयर रिसोर्सेज के पीछे हो रहा है और ख़ास तौर पे ऑयल के पीछे। तो ऑयल वॉरफेयर भी आप आगे आपको मैं कराऊँगा। तो टर्की को कमज़ोर करना ज़रूरी था। टर्की को कमज़ोर करने के लिए बगदाद को इन्फिल्ट्रेट करना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए लॉरेंस ऑफ अरेबिया। देखिए क्या है सेकेंड पॉइंट देखिएगा। In South West Asia the British helped Arab nationalist rise up against their Turkish rulers. अब देखिए प्रेशर ग्रुप्स तो हर जगह मौजूद हैं और जो बाहरी शक्तियाँ हैं ना वो आपके आंतरिक देश के जितने भी प्रेशर ग्रुप्स हैं उनको सपोर्ट करेंगी ताकि आपके देश में डिस्प्यूट एस्टेब्लिश हो जाए। तो अगर टर्की को हराना है तो बाहर से तो अटैक करना ही पड़ेगा, टर्की के अंदर से भी कमजोर करना पड़ेगा टर्की को। और टर्की को अंदर से कमजोर करना है तो अंदर जो प्रेशर ग्रुप्स हैं उनको मोटिवेट करो। सो जो अरेबियन प्रेशर ग्रुप्स थे उनको मोटिवेट किया गया और टर्की से मुख्य देश जो है वो छीन लिए गए। टर्की को देखिएगा डिसइनकॉर्पोरेट कैसे किया गया है, आगे समझाऊँगा मैं जब ट्रीटीज कराऊँगा, लेकिन यहाँ पर समझते हैं थोड़ा सा। In South West Asia the British helped Arab nationalists rise up against their Turkish rulers. Particularly devoted to the Arab cause was a British soldier named T.E. Lawrence, better known as Lawrence of Arabia, helped the le- help he helped lead the lead daring guerrilla raids against the Turks with the help of Arabs allied armies to control of Baghdad, Jerusalem or Damascus. In various parts of Asia and Africa, Germany's colonial possessions came under assault. अच्छा, ये लास्ट पॉइंट जर्मनी के लिए आ गया, यहाँ पर ऑटोमन के लिए था। ऑटोमन बगदाद, जेरूसलम और डमस्कस जो है वो ऑटोमन से छीन लिया गया। तो आगे मैं आपको कराऊँगा किस तरह ऑटोमन एम्पायर को डिसइनकॉर्पोरेट करके सीरिया और खासतौर पे सीरिया और इराक जो है वो ऑटोमन से अलग किया गया है, सऊदी ऑटोमन इन्फ्लुएंस से हटाया गया है। क्यों? क्योंकि मैंने बोला ना स्वेज कनाल खुल गई, स्वेज कनाल के खुलते ही ये ऑटोमन एम्पायर वाला जो पूरा रीजन है सऊदी वाला, ये अब यूरोप जिसके भी कंट्रोल में हो, जरूरी नहीं है यूरोपीय या ऑटोमन ही, जिसके भी कंट्रोल में है पूरा का पूरा ट्रेड उसके कंट्रोल में है मेडिटेरेनियन से साउथ ईस्ट एशिया का या इंडियन ओशन एक ट्रेड। क्योंकि स्वेज कनाल के खुल जाने से कोई अपने राइट माइंड में नहीं होगा जो अटलांटिक को पार करके जाएगा ट्रेड करने के लिए। अटलांटिक बहुत खतरनाक ओशन है, ठीक है, और ये जो रेड सी है, अरेबियन सी है, रिलेटिवली शांत है, ठीक है। सो और मानसून भी बहुत अच्छा होता है यहाँ का। खैर, और ये रीजन जिसके पास, उसके पास ऑयल वेल्थ भी है, तो टर्की से ये रीजन छुड़वाना था। टर्की से छुड़वाने के लिए भी टर्की को इन्वॉल्व किया गया अपने से अलग, ठीक है। एक ये कारण भी बनता है कि टर्की ने, टर्की को विवश किया गया, ऐसी कंडीशंस रखी गई टर्की के आगे कि उसने सेंट्रल पावर्स को ज्वाइन किया। क्यों? क्योंकि वो अलाइड को ज्वाइन करता तो अलाइज के पास जो है वो एक पॉलिटिकल स्टैंडिंग नहीं रह जाती टर्की से उसके रीजन्स छीन कर आजाद करवाने की।
समझ रहे हैं आप? अगर एलाइज की तरफ टर्की जुड़ जाता तो कैसे कहता ब्रिटेन की आपके रीजन को हम अपने कंट्रोल में ले रहे हैं? नहीं नहीं कह पाता ना, ठीक है। सो टर्की को डिसइनकॉर्पोरेट करने में ब्रिटेन का हाथ है, ब्रिटेन और फ्रांस का, और बाद में यूएस भी उतरा उसमें, ऑयल वेल्थ की लड़ाई हुई, ठीक है। धीरे धीरे समझाऊँगा मैं आपको ऑयल वॉरफेयर क्या है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, in various parts of Asia and Africa Germany's colonial possessions came under assault. Germany की कॉलोनियल पोजेशंस, ठीक है, जो सेंट्रल अफ्रीका में, सेंट्रल वेस्टर्न अफ्रीका, ठीक है, साउथ वेस्टर्न अफ्रीका और ईस्ट वेस्टर्न अफ्रीका में जो मैंने आपको जर्मनी की कॉलोनीज बताई थी, खासकर फ्रेंच कॉन्गो वाला जो रीजन 1911 में जर्मनी को मिला था, ठीक है, और अल्जीरिया वाला रीजन जो, नॉट अल्जीरिया लेकिन जो south west Asia, south west Africa वाला रीजन जो जर्मनी के पास था, वो सब छीन लिया गया बेसिकली। सो अफ्रीकन कॉलोनीज जितनी भी जर्मनी की थी वो जर्मनी से छीन ली गई। अब ये जितने भी कॉलोनीज थी ना, इनमें भी युद्ध छिड़ा है, ठीक है। ये नामीबिया वाला रीजन, ये जितनी भी कॉलोनीज थी उस पर जो है वो युद्ध छिड़ा है। और उस, यानी मान लीजिए जो अफ्रीका में जर्मन कॉलोनीज हैं, अफ्रीका में ब्रिटिश और फ्रेंच कॉलोनीज हैं, उन्होंने अटैक किया उन जर्मन कॉलोनीज पर। उन जर्मन कॉलोनीज ने वहां के अफ्रीकन को रिक्रूट किया सेना में, ठीक है, और उन अफ्रीकन लोगों को ब्रिटेन और फ्रांस ने भी रिक्रूट किया और उन्हीं अफ्रीकन लोगों को आपस में लड़वाया और जर्मन कॉलोनीज जो है वो एक्वायर कर ली गई। और उन जर्मन कॉलोनीज पर फिर शासन किसने किया? उन जर्मन कॉलोनीज पर शासन किया लीग ऑफ नेशंस ने। अब ये लीग ऑफ नेशंस क्या बला है, विश्व युद्ध वाला जब पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा उसके बाद बात करेंगे लीग ऑफ नेशंस की, ठीक है। खैर नेक्स्ट देखिएगा, The Japanese quickly overran German outpost in China. They also captured Germany's Pacific Island colonies. English and French troops attacked Germany's four African positions. तो ये सारी चीजें हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। लास्ट देखिए, they seize control of three, चार में से तीन कॉलोनीज जो हैं वो जर्मनी की कंट्रोल कर ली किन्होंने, एलाइज ने। Elsewhere in Asia and Africa, the British and French recruited subjects in their colonies for the struggle. Fighting troops as well as laborers came from India, South Africa, Senegal, Egypt, Algeria, Indochina. जहां जहां पर फ्रेंच और ब्रिटेन की कॉलोनीज थी ना, वहां सबसे मजदूरों को, मेडिक्स को, यानी कि नर्सेज वगैरह भी तो चाहिए होती है ना खाने के लिए, सैनिकों, सैनिक तो सैनिक, दस लाख से ज्यादा तो घोड़े आए हैं सेना में, ठीक है, युद्ध में, और मरे भी हैं, और उन पर किताबें भी लिखी गई हैं, नाटक भी छपे हैं, मूवीज भी बनी हैं कि घोड़े के पर्सपेक्टिव से कैसा था युद्ध, ये सारी चीजें भी हुई हैं, ठीक है ना। Fighting troops as well as labours came from India, South Africa, Senegal, Egypt, Algeria, Indochina, जहां जहां पर फ्रेंच और इंग्लिश कॉलोनीज थी वहां से सैनिक लाए गए। Many fought and died on the battlefield. Some colonial subjects wanted nothing to do with their European rulers. Other volunteered in hope of service would lead to their independence. ठीक है, अब जैसे भारत में ही था, भारत में मैक्सिमम लोग कह रहे थे कि हमें यूरोप के युद्ध से कोई मतलब नहीं है, लेकिन बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स और पार्टीज ऐसी थी भारत में जो ये कह रही थी और जिनका ये मानना था कि अगर हम अभी यूरोप का साथ देते हैं तो हो सकता है कि कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स हमें मिल जाएं जिसमें गांधी जी अव्वल रहे, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें मैंने मॉडर्न history में समझा दी। तो यहाँ पर आकर आज हमारा आउटब्रेक ऑफ वॉर जो पहला पार्ट है, जब तक कि कौन नहीं आया अभी युद्ध में, यूएस नहीं कूदा है जब तक युद्ध में, तब तक का हमने समझा। हमने क्या समझा? हमने western front, eastern front, Gallipoli और ऑस्ट्रिया और सर्बिया और ऑस्ट्रिया और इटली का वाला जो फ्रंट है, ये सारे हमने एक्सप्लोर करे, ठीक है। आगे आने वाले सेशन में मैं लेकर आऊंगा कि Britain, it's not Britain but US जो है वो युद्ध में क्यों कूदा है। सो आगे आने वाले सेशन के लिए जुड़े जरूर रहिएगा, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूं। आपके जो डाउट्स होंगे मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बता दीजिएगा। I will I will be more than happy to solve your doubts, ठीक है। उसके अलावा फीडबैक जरूर दीजिएगा, सेशन अच्छा लगा या बुरा लगा, सवाल जो पूछे हैं मैंने उनके जवाब दीजिएगा। पिछले सेशंस जरूर देखिए, study iq के चैनल पर जाइए, मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी study iq की। एक्सेस कीजिए पिछले सेशंस, थॉरली फॉलो कीजिए उन्हें, स्टडी करते आएंगे तभी समझ आएगा कि क्या चल रहा है, ये क्यों पढ़ा रहा हूं मैं ये सब, ठीक है। और अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपको बहुत मजा, I hope आपको बहुत मजा आ रहा होगा विश्व युद्ध समझने में। अगर आ रहा है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट के माध्यम से, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगले सेशन में। मेरा नाम है विशाल चौहान, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.